यहां उपस्तित हमारे आदर्णी अमित्र प्रद्ध्यपक्षरत पाटिल जो आज के कार्यकरम के अध्यक्ष भी है मेरे साथी हरीज जी देशमोग, सुरेज जी जुर्मुरे, प्रशान जी सपाटे और पुरे विधर्ब से जो कार्यकरता यहां आये हैं चाया सावरकर, पंकज वंजारे, सुनिल वंजारी, सुधी रांडे, भगवान खराथे, अरुन जी बनकर, तनुच चोवे, संजे कटकमवार, शिरावन खुद्रे, राजु वान खेडे, राजु नाइक, दत्ता भव शिरिसाट, शरद वान खेडे, हरिभव पाथोडे, सभी हमारे कारेकरता कई सालों से बीस से तीस सालों से इस क्षेतर में काम कर रहे हैं, और सभी को इस आज की सभा की उत्सुकता थी, इसलिए इन में से कुछ आयो जख है, और कुछ लोग बहुत बारगाओं से आये हैं, मित्रों हम जानते हैं कि आज के विशे हमारा है, दिरेंद्र महराज के दिव्य दर्बार की पोल खोल। लेकिन उन्होंने जाहिर विडियो के माध्यम से ये कहा है कि इस आदमी और इसकी सभी गतिविदियों पर बहिशकार करे तो शायद बहुत कम भक्त यहाँ होगे। लेकिन ये प्रोग्राम लाहू हो रहा है इसलिए सब लोगों तक ये प्रोग्राम शायद पहुँच पाएगा और मुझे सबसे ज़्यादा जरूरी महसूस होता है कि धिरेंद्र, कुरुष्ण जी, महराज के जो भक्त हैं ऐसा जिन लोगों को लगता है उनके साथ मैं मैं सम स्थापित करूँ और उनको ध्यान में लगकर आज की बात मैं कह रहा हूँ मैं सभी लोगों का आपका स्वागत करता हूँ जो महराज के भक्त हैं जो इस जैसे चमतकारून पर विश्वास रखते हैं और जो लोग इन लोगों पर विश्वास नहीं रखते हैं धर्म में के वल आस्था रखते हैं उनका भी स्वागत करता हूं और जो लोग ये दोनों चीजों में आस्था नहीं रखते हैं और अलग से विचारों को अपने आपको मानते हैं उनका भी मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं मित्रो मेरी खुद की एक मानसिक्ता थी मेरी उमर के करीबन 28 साल तक मैं बहुत अंदविश्वासी था सभी प्रकार के अंदविश्वास मुझे में थे मैं एक किसान परिवार में जन्मा हूँ एक तरप मेरे पिता जी विनोबा जी के सेकरडरी थे उनका जो वीकली था साम्योग उसके संपादक थे लेकिन दूसरी और वो बहुत ही अंदविश्वासी थे मैं दसवी क्लास में पढ़ रहा था तब मुझे भूत लगा था मैं वरधा में पढ़ रहा था भूत लगा था यवतमाल में मेरी खेती हैं वहां के लाड़ खेड गाओं के एक बड़े मांत्रिक के द्वारा मेरा भूत उतारा गया बचपन में घर से बाहर पढ़ते वक्त मैं कभी चपल पढ़ने बिना बाहर पढ़ने की हिम्मत नहीं कर सकता था क्या हो कि मुझे हमेशा जारण मारण प्रक्रिया का डर लगता था शायद मेरे पैर की नीचे की कोई मिट्टी पर पकड़ ले और उसकी अगर गुडिया तयार करे तो उस गुडिया की अगर गरदन उधर मरोडी गई तो मेरी गरदन यहां मरोडी जाएगी इसका मुझे बहुत डर लगता था मंत्र तंत्र जादू डोना से लेकर हर चीज का डर मेरे मन में था मैं खुद कई बाबाओं का भक्त था उनके पैर दुता था, उनकी जूतन खाता था, उनकी सेवा करता था मेरे पिता जी बहुत ही अंदविश्वासी होने के कारण आजपास में जो भी बाबा आता सबसे पहले मेरे पिता जी को पकड़ता पिता जी पॉलिटिकली बहुत इंफुर्वेंशल थे अगर मेरे पिताजी उनके भक्त बनते हैं तो कही आसपास के MLA's, MPs से लेकर बड़े-बड़े लोग उनके चर्णों पर माथा टेकने के लिए आते थे इसलिए कई बाबा बड़े बनते हुए मैंने अपने आसपास देखे हैं वे क्या करते हैं ये बहुत नजदीक से देखा है लेकिन उन सब चीजों पर मेरी श्रद्धा थी इसी वातावरण में पलते बड़ते जोतिश पर मेरा बहुत विश्वास था मेरे कॉलेज के जीवन में जब मैं विद्धैपिट परिसर में पढ़ रहा था तब खुद जोतिश का छोटा मोटा व्यवसाई भी करता था क्योंकि तब मेरी श्रद्धा थी कि जोतिश में कुछ तो भी तथ्या है कहने का मतलब यह है कि सभी प्रकार के अंदव विश्वासों का मैं भुगत चक्वा हूँ मेरे जीवन में और उसके परिणाम भुगतने वाला एक भक्त हूँ इसलिए आम भक्त की जो मानसिकता होती है वो मुझे बहुत अच्छे डंग से समझती है मैं कॉलेज में तरुन भारत में साला की मैंने पत्र करी ता शिरुबात की तब मैं पढ़ रहा था इंदिरा गांधी जी ने इंबर्जंसी लाई तब पढ़ रहा था उसके खिलाप अंदोलन किया जेल में गया बरधा के जेल में दस मैंने रहा बाद में छूटने के बाद में फिर पढ़ने के लिए यहां आया तब तरुन भारत में मैं कॉलम लिख रहा था एक तरब बहुत ही प्रोग्रेसिव वीचार में रखता था और दुसरी तरब सभी प्रकार के अंदविश्वास मुझ में कायम थे अंग्री जी का अध्यापक बना फिर भी मेरे अंधविश्वास कायम थे जे प्रकाश नारायन के संगडन का में विधर्प का बाद में महराष्ट का चीप बना तरुन शांती सेना उसका नाम था देश भर में गुमता था अलेक अलग विश्वास पर व्यक्षान देता था मार्शवास से लेकर गांधिवास तक चर्चा करता था लेकिन मेरे अंधविश्वास कायम थे जब मैं पूना में किरलो सकर प्रेस में नोकरी के लिए गया तब मेरा ये बुद्धी प्रामाणिवादी विचारों से रैशनल विचारों से परीचय हुआ डॉक्टर अबरहाम कूर की दो किताबे बिगौन गौर्डमेन और गौर्ड्स डेमन्स और स्पिरेट्स ये मैं उन्हें पढ़ी तब तक मैं अपने आपको बहुत ही अध्यात्मिक व्यक्ति समझता था मुझे आध्यात्मिक प्रगति करनी थी सभी प्रकार की सिधिया प्राप्त करनी थी मोक्ष प्राप्त करना था और इसलिए आध्यात्मिक शेत्र के जो उचे विचार होते हैं उसका मुझे बहुत अच्छे डंग से परीचय था विनोबाजय से बहुत ही उची पहुची ये दो किताबों के माध्यम से जब मुझे पता चला तो मुझे में परिवर्तन हुआ और मैंने अपने पत्र का रिता में ही भांडा फोड शुरू कर दी विजय तेंडूलकरजी का नाम आपने सबने सुना है उनका गेहराई नाम का चित्र बटाया ये गेहराई में पद्विनी कोलापुरे का नियूड सीन था इसलिए बहुत ही स्पिच्कर की चर्चा हुई इसकी स्क्रिप्ट विजय तेंडूलकरजी ने लिखी थी और विजय तेंडूलकर बहुत ही प्रोग्रेसिव राइटर माने जाते थे मैं जिस विकली में काम करता था किर्लोसकर के मनहर उसमें मैंने कवर स्टोरी लिखी और इनको अवहान दिया विजय तेंडूलकरजी को कि आप कहते हो क्योंकि उसमें बताया क्या गया था कि डॉक्टर श्रीराम लागू जो पद्मिनिक कोलापुरे के पिताजी है वे बहुत ही रैशनल है बुद्धिवादी है ऐसी चीजों पर विश्वास नहीं रखते हैं लेकिन जब पद्मिनिक कोलापुरे के शरीर में भूत आना शुरू होता है भानामती की किस होती है याने कपड़े अपने आप जलना जो चीजे पकाई जाती है उसमें गंदगी आना ये भानामती पोल्टेर्जिस फेनोमेना है इसमें दोनों मिक्स थे भूत का भी और पोल्टेर्जिस फेनोमेना के भी है तो उस पर उनका विश्वास बैठता है और वो अपने रैशनेलिटी छोड़ देते हैं इस डंग की ये फिल्म थे और उना विकास इसके डाइरेक्टर थे और ये अवहान देने के बाद में मेरे वहां से शुरुवात हुई हलाकि विजे तेंडूलकर हमारे बहुत अच्छे मित्र थे उनकी प्रोग्रेसिव हुई हमेश थे इसके बावजूद उसकी शिरुवात इस ढंग से हुई और उसके बाद में मैंने अपने पत्र का रिता में कई बाबाओं का भंडा फोर करना शुरू किया उसके बाद मैं फैरसे तरुन भारत में आया मेरे विचार इतने बदल चुके थे कि तरुन भारत को सहन करना मेरे याने मुझे सहन करना उनके लिए बहुत कठिन हुआ जिस वीकली के लिए मैं यहां आया था वो वीकली ही बंद कर दी ताकि मुझे नोकरी से ना निकालना पड़े क्योंकि मागोवध्य हमारे संपादक थे और वो कह रहे थे कि मैं इसको नोकरी से नहीं निकाल सकता हूँ इसलिए वीकली ही बंद कर दी तब मेरे ध्यान में आया कि मैं पत्रकार करकर काम करना चाहता हूँ जहां वीचारों का कोई संबंद नहीं होता है या फिर वीचारों की कोई जंजट नहीं होती है वहां इंसानों से मेरी ज तरुन भारत में आया आखरी तक मागोवईद्य और दीभा घुमरे यह जो दो मेरे संपादक थे वो मेरे साथ में खड़े थे मुझे निकालने के लिए तैयार नहीं थे लेकिन यहां विचारों से मैं जम नहीं पा रहा हूं तो पत्रकाडिता में अपने विचारों के आधा देशवर में नोक्री करें यह संभव नहीं है यह मेरे ध्यान में आने के बाद में मैंने निरणाए लिया और 1982 में तरुन भारत ने जैसे ही विकली बंद करने का निरणाय लिया 1982 डिसेंबर से अखिल भारती अंदश रद्धा निर्वुलन समीते के नाम से यह अंधोलन की मैंने शुरुवात की, मित्रो क्यों शुरुवात की, उसके पीछे का कारण था, कि मुझे इतने विश्व का इतना अच्छा ज्ञान है, देश्वर में घुम घुम कर मैं वैक्षान देता हूँ, कई विश्यों पर मैं लिखता हूँ मेरे लिखने पर लोग प्रेम करते हैं वैख्यान पर लोग प्रेम करते हैं और मैं अपने आपको समझता हूँ कि मुझे पूरे दुनिया का ग्यान है इसके बावजूद मेरे जीवन में मुझे एक भी वक्ति नहीं मिली थी 1980 तक कि जो confidently कहे इस दुनिया में भूत नहीं होता है इस दुनिया में चबतकार नहीं होता है किसी को सिद्धीप राप्त नहीं होती है और जोतिश ये science नहीं है ये कहने वाला एक भी वक्ति मेरे जीवन में नहीं मिला थे जो मैंने अपने जीवन में भूगता है मेरे पिता जी का वो जिन्दा थे तब उनका शराद्ध बनाया गया मेरे घर में ही वो शराद्ध हुआ आप कलपना कर सकते हो कि जो व्यक्तिया ने मेरे पिता जी ग्यानिश्वरी का निरूपन करते थे तुकारम की गाथा लोगों को समझा कर बताते थे साम्मयोग के संपादक थे वो जिन्दा रहते एक बाबा उनका शिराद्ध करे और मेरे घर में वो हूँ ये ऐसे कई मेने अनुभव अपने जीवन में लिये हैं तो जब मुझे पता चला कि ये सब जूटा है लोगों तक पहुचानी के इसके आवशकता है तो उसके पीछे की भावना थी जो मेरे घर का हुआ, मेरे माता-पिता का हुआ, मेरे भाई-बेहनों का हुआ, जो मेरा हुआ, वो बाकी आम लोगों का ना हो, इसलिए उनको जागरुत करने के लिए ये मोमेंट शुरूरूरू पहले दस साल तक कोई नोकरी न करते हुए, फुल टाइम ये काम मैं करते आया उसी में से ये पूरा संगटन खड़ा हुआ, मित्रों आप सबको इसकी बहुत जानकारी है, इसलिए बहुत डिटेल्स में मैं जाओंगा ने, नाकपूर में मैं आया था, मेरे मित्र ने आपके सामने कहा है कि इंडियन साइंस कॉंग्रेस अटेंड करने के लिए मैं आया, एक तो गए चालीस सालों से हम लोगों के मन में वईज्यानिक दुष्टिकोण जगाने का, उनके विचारों में वईज्यानिक दुष्टिकोण जगाने का प्रयास कर रहे हैं, हमारी कॉंस्टिटुशन में 51.A.H. में हमें कुछ ड्यूटी सोवपी है, साइंटिविक टेम पर वईज्यानिक दुष्टिकोण, स्पिरिट ओफ एंक्वाईरी, चिकित्सक प्रवरुत्ती, रिफॉर्म, सुधार करना, और हुमेनिटी, मानवता, ये चार चीजे, ये चार मुल्य, हर व्यक्तिने अपने जीवन में अमल में लाने चाहिए, और उसमें लोगों में फै और इसी को मानकर हम गए चालिस सालों से अखिल भारती अंदेश रद्धा निर्बुलन समीती के द्वारा काम कर रहे हैं, साथ में महराष्ट में जो कानून बना जादू टोना विरोधी कानून, उसकी जो समीती है जादू टोना विरोधी कानून, प्रचार प्रसार अमल जादू जादू प्रफारा काम जादू जादू टोना विरोधी कानून लोगों को समझाते, समझाते, उसका प्रचार प्रचार करते उसकी अमल बजावनी यने इंप्लिमेंटेशन करते करते लोगों में वईघ्यानिक प्रचार हो तो मुझे लगा कि इंडियन साइन्स कॉंग्रेस नागपूर में हो रही अपने गाउं में हो रही ठीक है मैं गए 26-27 सालों से मुंबई में रहता हूँ लेकिन मेरा गाउ है नागपूर तो कम से कम हमने ये अटेंड करनी चाहिए इसलिए तीन से साथ तरिक तक जो इंडियन साइन्स कॉंग्रेस थी उसमें केवल एक श्रोता करकर आने के लिए मैं यहां आया आते ही मुझे पता चला कि धिरेंद्र कुष्ण जी महाराज इनका गीता प्रवचन यहां आयोजन हो रहा है पाथ से तेरा तारीक तक पाथ से तेरा जनवरी तक मेरी पहली प्रतिक्रिया थी अच्छी बात है रामकथा का अगर आयोजन हो रहा है रामकथा प्रवचन हो रहा है तो उसका हमने स्वागत करना चाहिए क्योंकि मेरे जीवन में जब मैं वरधा में पढ़ रहा था कॉलेज में पढ़ रहा था उन दिनों मैं बाल साउसकार केंदर चलाता था और 15-15-20-20 दिन राम कथा बच्चों को सुनाता था तो मेरे लिए तो यह बहुत नस्दिक की बात है मेरे खुद के आस्था की बात महात्मा गांदी जैसे व्यक्ति भी हमेशा कहता है राम का नाम लेता है और केवल इतना नहीं है तो वो अपने को बहुत अच्छा राज्य लाने के लिए उसका राम राज्य करकर उल्लेक करता है तो राम भारत में सभी सामान्य भारतियों लोगों के आस्था का विश है तो एक अच्छा बात है इसका तो हमने स्वागत करना चाहिए यह मेरी पहली प्रतिक्रिया थी मेरे साथियों ने ध्यान में लाकर दिया कि सर ऐसा नहीं है वो दिवे दर्बार भी लगाते है और यहां भी दिवे दर्बार लगने वाला है साथ और आठ जन्वरी को उसको प्रेद दर्बार भी कहा खुद महराज जी ने कहा इसलिए मैं उस शब्द का उपयोग कर रहा हूँ उसमें काफी वो चमतकारों का दावा करते हैं फिर मैंने कहा वो चमतकारों का दावा करते हैं मुझे बताइए क्या है फिर एक दो प्रूप्स मेरे सामने रखे गए हैं उसके बाद में मैंने पुरे टीम को भीडा दिया हमारी बहुत अच्छी टीम है, बहुत अनुभवी है, जा कानून के बारे में सभी बारीकिया जानते हैं, सब मेरे आट-दस मित्रों ने, मेरे साथियों ने, 40-50 वीडियो जो उपलब्ध है यूट्यूब पर दिव्वे दर्बार के नाम से उनको खंगाला, खंगालने के बाद में उसमें क्या-क्या मिलता है, वो सब देखा और देखने के बाद में मेरा ध्यान उदर बटाया, इस वीडियो में कई बार Drugs and Magic Remedies Act 1954 का उलंगन किया गया है, जादू टोना विरोधी कानून 2013, जो महराष्ट सरकार का कानून है, उसका उलंगन किया गया है, तो इसलिए स्वाभावेखे हमने ये सभी प्रमान प्रूप्स इकठा किये, और पहला जो मेरा काम था कमेटी का सहध्यक्ष इस रिष्टे से, जो गवर्मेंट की कमेटी है, शासन की कमेटी है, उसके माध्यम से उस लेटर हेड पर दक्षता अधिकारी इस कानून के तहत डिप्यूट किये जाते हैं, जादू टोना विरोधी कानून के तहत, और उन पर कुछ जिम्मेदारी सोपी जाती है, पाच वे कलम के अनुसार, नाकूर के प्रधान दक्षता अधिकारी क्राइम एसीपी होते हैं, उनको समनवा एक दक्षता अधिकारी कहा जाता है, तो मैंने डायरेक्ली उनके सामने कंप्लेंट रखी, क्यों कि उन पर क्या-क्या ज पहिली जिम्मेदारी उन पर है कि इस कानून के तहट अगर कोई बात का उल्लंगन हो रहा है, उनके जुरिडिक्शन में, उनके एरिया में, तो उस पर रोक लगाए, उसे प्रतिबंधीत करे, उस पर कंप्लेंट इफायार दायर करे, आगे की कानूनी कारवाई करे, और ब कानून के तहट ये कोगनिजिबल है, नॉन बेलेबल है, इसका मतलब पुलीस को एफायार दाखल करना नहीं करना, ये अधिकार नहीं है, अगर इसका उल्लंगन होता है, तो कंपलसरी एफायार दाखल करना है, इसको बोलते है कोगनिजिबल, नॉन बेलेबल इसका मतलब ह रहा जाता है ये कानून में जो सजा का प्रावधान है पनिश्मेंट का प्रावधान है वो छे महा कारवास से लेकर साथ साल कारवास तक का प्रावधान है एंड पाच हजार से लेकर पतास हजार रुपे दंड तक का प्रावधान है और नहीं है याने जो भी इस कानून के त की वो जो बात हैं बारी की हमें बाद में आपके सामने रखने वाला हूँ तो ये कानून इतना कड़ा है ड्रज एंड मैजिक रेमिडिज एक 1954 ये भी कोगनीजिबल ओफेंस है यानि पुलिस को एफायर दर्ज करना ही पड़ता है तो इसके सब प्रूफ्स मैंने ACP जी को जो क्राइम के यानि ACP क्राइम है दक्षता अधिकरी प्रमूखे नाकपुर के है रोशन जी पंडित इनके सामने सब रखें केवल प्रूफ्स नहीं रखें तो कैसे कैसे कानून लगू होता है ये सब बारी किया उनके सामने रखें कानून के कौन कौन से कलम लगू ह हुआ है इसके प्रूफ्स उनके सामने दिये मूल विडियो और उसका काटा हुआ हिस्सा जिसको ये बाग लगू होता है ये हिस्से को लगू होता है और उसका शब्दांकन करकर यानि हिंदी भाषा में होने के करण हिंदी भाषा में उनका शब्दांकन करकर भी उनके पास यहांने पूरा रेडिमेट बना के उनके पास मैंने दिया समीती के लेटर हेड पर अदश्रदा निर्बुलन समीती के नहीं जादू टोणा विरुधी काइदा प्रचार प्रसार अम्मल बजाओनी समीती के लेटर हेड पर ये कंप्लेंड दिये उसके बाद में हमने नव तारिक को प्रेस कॉंफरेंस ली उसमें हमने अववन भी दिया अववन क्यों दिया क्योंकि महराज इसमें जो दावे करते हैं वो संभव दावे हैं इसलिए उनको आववन दिया गया तीस लाक रुपे का उसकी बारी की अभी मैं आपके सामने रखूंगा तो मित्रो इस धंग से ये दो चीजे हमने की दस तारीकों मैं खुद नाकपुर शहर के पोलिस आयुक तजी से मिला उनको कानून के बारे में उनके साथ में चर्चा की सभी बारी किया उनके ध्यान मिला कर दी कैसे उलंगन हुरा उसके प्रूप्स उनके सामने रखने के कोशिश की मुझे लगा कि कही तो भी जूरिडिक्शन का मुद्दा उनके दिमाग में है जबकि इस कानून के तहट जो अपराधिक चीजे है उसका प्रचार और प्रसार करना इटसेल्ब गुना माना गया है और स्वतंद्र गुना माना गया है और उसको स्वतंद्र रित्या इक्वल सजा का प्रावधान है ये बात मैंने ध्यान में लाकर देने के बाद भी मुझे ऐसा लगा कि वो एक्षन लेने के लिए तयार नहीं होगे क्योंकि उनको कही तो भी लग रहा है कि ये बाहर के वीडियो जे नाकपुर में तो ऐसा हुआ नहीं सात-ाथ तारिक को दिव्यदर बार लगा था वो वीडियो हमारे हाथ में लगे महराज जी ने खुदी प्रसारित किये हैं उसमें भी इस कानून का उल्लंगन दोनों कानून का उल्लंगन होता है ये प्रुप्स मैं दस तारिक को शाम को एसीपी क्राइम तक ले गया रात भर रात को तीन बज़े तक उन्होंने इस विशय का भ्यास किया दूसरे दिन भी भ्यास किया उसी दिन रात को महराज जी जबकि उनका प्रोग्राम तेरा तारीक तक प्रसिद्ध था उसकी पत्रिका उपलब्द है जो मैंने सभी पत्रकारों को उपलब्द कराई है पत्रिका उपलब्द कराई जाएगी कि जिसमें तेरा तारीक तक सब बाते वो यहां करने वाले तें बारा तारीक को राम कथा प्रवचन था और तेरा तारीक तो पूझा और हवन और बाकी क्या-क्या सब चीजरे उसके साथ में थी ये ग्यारा तरीक कोई निकल जाने वाले है नाकपूर से ये इसकी जानकरी मैंने एसेपी क्राइम को दी खुद पोलिस आयुकत जी को दी दूसरे दिन जब ये जा रहे थे पत्रकारों के माध्यम से ये जानकरी मुझे मिल रही थी वो भी जानकरी उन तक पहुचाई लेकिन माहराज जी दो दिन पहले अपना काम छोड़ कर चले गए जबकि उनके आयोजन के लिए बहुत बड़ा पेंडॉल से लेकर सब चीजे आती है बड़ा खर्च होता है इतना सब आयोजन छोड़ कर वो चले गए इसलिए अखिल भारतिय अंदश्रधा निर्बुलन समीती ने बारातारी को प्रेस कॉन्फरेंस लेकर कहा कि महराज जी अवहन के डर से और पुलिस करवाई के डर से नाकपूर छोड़ कर भागे ये हमने क्यों कहा क्योंकि नाकपूर शहर ये पोलखोल शहर है सबसे बड़ी केस जो सबके ध्यान में आए और नाकपूर में हमेशा आप लोगों का हमेशा साथ मिला है जो धर्म पर आस्ता रखते हैं भगवान को मानते उन लोगों का भी हमेशा हमेशा साथ मिला है और नाकपूर के पत्रकारों का बहुत ही अच्छे डंग से हमेशा साथ मिला है शकूंतला देवी जिनका नाम गिनीज बूक अब वर्ल्ड रेकॉर्ड समें रेकॉर्ड हुआ था वो फास्टेस्ट गुणाकार करती है यूमन कम्पूटर का याने मुसको माना गया था वो नाकपूर में आई उसने एड़डाइजमेंट शुरू की गौड कें टेल करेक्ट फॉर्चून सो कें शकूंतला देवी याने भगवान जितना अचुक एकूरेट भविष्य बता सकते हैं उतना शकूंतला देवी बता सकती है हमने उनको चैलेंज किया तब हमारा प्राइज एक लाख रुपे का था अखिल भारती अंदश रद्धा निर्बुलन समीदी का शकूंतला देवी वो स्विकारने वाली नहीं है हमको पता था इसलिए हमने उसका वहाँ जो ठैरी थी राधी का होटेल उसके सामने निदर्शन करने के लिए ग्यारा बज़े पोच उसके पहले ये आवहान सभी वृत्तपत्रों में सभी प्रेपर्स में प्रकाशित हुआ था और मैंने कहा था कि क्यूंकि तीन दिन उसके आगे के बुक हो चुके थे तीन मिनिट का समय मिलता था आपको अपनी जन्मतारिक कहनी है जैसे ये इंट्री घेते हो उसके आधार पर वो तीन सवालों के जबाब देते थी तीन मिनिट में आपको बाहर जाना है और उसके तीन सु रुपे लगते थे और इसका बुकिंग अलड़ी तीन दिन का हो चुका था तो इसलिए मैंने लोगों को बिनन देगी कि अलड़ी आपने पैसे भरे हैं आप पुछने ही वाले हो तो एक सवाल मेरा पूछिए दो सवाल आपके पूछिए मराठी पेपर्स ने ये सभी सवाल छाब दिये सवाल कैसे थे कि भाई अगर आपकी शादी नहीं हुई तो पूछिए मेरी शादी कब होगी आपको बच्चे है तो पूछिए मेरा मुझे बच्चे कब होगे उनको अगर समझता है भगवान की तरह वो करेक्टली फोर्चुन बता सकती है तो आपका भी बताएगे जब हम ग्यारा बजए सब पहुँचे महा तक तो एक सरदार जी जगणने के लिए मेरे सामने आ गए ये क्या आने का समय है सुबह से मैं आपकी रहा देख रहा हूँ मैंने इतने लोगों को पकड़के रखा था पचास लोगों को पकड़के रखा था पंद्रावीज भाग गया अभी बिसी बचे उनको पकड़ो उनको लगा मानव जी का एकी सवाल क्यों पुछने का तीनों सवाल पुछेंगे उनकी उमर शायद 40 के आसपास थी उन्होंने पहला सवाल पुछा कि मैं कितने दिन से कोशिश कर रहूं मेरा व्यवसाय नहीं चल रहा है तो शकुंदुला देवी ने उनकी जन्मतारिक तो देखी थी उसके आधार पर कही दिया कि आपका व्यवसाय चलने के गुंजाईश बहुत गम है थोड़ा मुटा आईसाई चलने वाला है फिर उसने पूछा मेरी शादी नहीं हो रही तो मेरी शादी कब होगी अब जिसका व्यवसाय नहीं चल रहा है खाना पिना भी नहीं जिसको ठीक दंग से मिल रहा वो क्या शादी करेगा इसलिए शकुंदुला देवी ने कहा याने उनको जन्मतारिक पहले से पता थी वो निमरोलोजिस्ट थे अंका के आधार पर भविश्य बताती थे और उनको लगा तुमारी शादी होना बहुत कठीन है कभी तो भी बहुत सालों बाद शायद हो जाएगे तिसरा सवाल उनको पुछा मुझे बच्चे होगे क्या और कितने बच्चे होगे अब शकुंदला देविजादा चिड़ गई उनको लगा तुमारी शादी होना संभव नहीं है तुमारा व्यावसाय चलता नहीं है तो बच्चे कहां से होगे तुमको और सरदार जी के पेशन चुड़ गए मेरे दो बच्चे वो मेरे नहीं है क्या मेरी शादी तो कब की हो गई है मुझे बीबी है और फिर सरदार जी तु तुमेबर आ गए है और बोलने लग गए है तु कहती है मेरा व्यावसाय नहीं चलता मेरे इतने होटल से मेरा इतना यह सब उसने रखना शुरू कर दिया रादी का होटल के मालिक उसको पैचानते थे इन्होंने एकदम तमाशा चालू कर दिया यह जूटी है ऐसा है कहती है कि भगवान की तरह मैं सच्चा भविश्य बता सकती हूं फिर उन्होंने कैसे तो भी समझाया और सरदार जी एक ही काम करने लगे जो भी आत्मी अंदर जा रहा है जिसने पहले से तीन सो रुपे भरे मानो जी का एक सवाल पुछना यह पेपर में ऐसा ऐसा लिखा ऐसा पुछने का और उन पचास लोगों को उन्होंने पकड़ कर रखा था अम देरी से आये ग्यारा बज़े आये इसलिए बीसेक लोग बचे थे उनको मैंने रेकॉर्ड किया पुलिस टेशन में शिताबरडी पुलिस टेशन में वो पुरूप्स दिये और वहां के इंस्पेक्टर ऐसे थे कि रात को बारा बज़े उन्होंने एफायर दाखिल किया सोई हुई शकुंदला देवी को उठाया उनको पुलिस टेशन में बुलाया शकुंदला देवी को मानने वाले बहुत बड़े बड़े लोग थे केंद्र से गुरुह मंत्रा लई से नाकपूर के कमिशनर जी को फोन आया और दुसरे दिन सुबह सुबह शकुंदला देवी को एरोप्लेन में बिठा कर नाकपूर के बहार भेजा गया एफायर दाखिल हुआ लेकिन कुछ आगे हुआ ने लेकिन उनका जो कारेकरम था गणित का युमन कम्पूटर सिद्ध करने का वो रद्ध हुआ तो ये पहले शकुंदला देवी की हमने पोलकोल की है उन तक कैसी जानकरी पहुचा ही जा सकती है इसका मैंने उधारन भी आपको दिया है दूसरा बड़ा उधारन है नाकपूर का पाइलट बाबा का पत्रकार भवन के पास में जो ग्राउंड है और स्टेडियम है जिसको हम यश्वन स्टेडियम कहते है वहाँ पर दजबाए दस का एक गड़ा खोदा था उसको इनने उपर से बंद किया था और बहात्तर घंटे तक वो उसके अंदर रुके थे अब बहात्तर घंटे तक वो रुके हैं अंदर उन्होंने दावा किया कि मेडिटेशन के जरिये साधना के जरिये मैं ऐसी समाधी अवस्था प्राप्त करता हूं कि जिसमें मुझे ऑक्सिजन की आवशक्ता नहीं पड़ती है और बिना ऑक्सिजन में जिन्दा रह सकता हू जब वो बहार आये तब उनका और मेरा माइक पर समवाध हुआ उन्होंने गाली वाली भी दी गाली खाने की मुझे आदत है उसके बाद मैं वो भागने लग गए ऐसा लोगों को लगा इसलिए लोग उनको जाने नहीं देते थे पुलिस डिसी पी ने मुझे बिनन दी कि कि पाइलेट महराज को जाने दीजिए और तब आपको अचरज लगेगा कि करीबन 5000 पबलिक वहां इकठा हुई थे स्टेडियम का एक हिस्सा भी तूट गया था उस कारण क्योंकि इतनी ज़्यादा भीड़ी इकठा हो गई थे जाते समय कम से कम 200-300 मोटर साइकले बाबा क गेर कर रवी भवन तक गई थी मुझे उनको समझाना पड़ा कि बाबा भाग नहीं रहा है उसके साथ में चर्चा होगी वह आवहांस भी कारेगा रवी भवन में पत्रकारों के सामने उसके साथ में चर्चा हुई तारीक आगे की तय हुई उस तारीक को वह आएगा और हम दस बाए दस का एक काच का घर तयार करेंगे उसमें से प्राणवायू निकाल लेंगे और उसमें आदे घंटे तक महराज बैठेंगे अब आदे घंटे तक प्राणवायू के बिना कोई जिंदा नहीं रह सकता है वो आवहन उनोंने स्विकारा जिस दिन यह आवहन कंप्लिट होने वाला था उस दिन सब पत्रकार रहा देख रहे अभी पाइलट बाबाबा आएगा पाइलट बाबाबा आएगा काच वाले से हमने बात किये थी काच वाला बूले आपके पैसे नहीं होते तब हमारे पास एक लाक रुपे का प्राइज देने के लिए पैसे नहीं थे इसलिए अलग अलग तरीकी से बैंक गारंटी में लवाई थी वो बोले आप काटोगे तो आपको बहुत पैसे देने पड़ेगे तो जैसे ही महाराज जी एरोप्लेन से नीचे उतरेंगे मुझे आप इतला कीजिए मैं आपको दो घंटे के अंदर पुरा घर तयार कर देता हूं तब तक हम काज भी नहीं काटेंगे और मुझे पता था हमें सब को पता था कि महाराज क्या अपने आपको मरवाने के लिए क्यों आएंगे क्योंकि प्रायाण वाईव निकालने के बाद आदा घंटा को जिन्ना रह सकता है ऐसी कोई समाधी अवस्ता इस दुनिया में नहीं है वो तो मेरे अभ्यास का विशे है बहुत गहराई से मेरा उस विशे का अध्यान है तो नैचरली महाराज नहीं आएंगे नहीं आए पाइलड बाबा जैसा दबंग बाबा भी भाया से भाग गया तीसरा मित्रो बोल का पत्थर है मधुसुदन पटवर्धन नाम का एक व्यक्ती पेपर में जाहिरात देता था पूरे पेज भर जाहिरात होती थी और उसमें दावा करता था कि ये बीस रुपे का मेरा पत्थर लेलो राशी का पत्थर है और आपकी हर समस्या छूड जाएगी आपकी शादी हो जाएगी आपको बच्चे हो जाएगे आपके कोड की केस आपके तरफ से उसका निर्णे आएगा वगएरे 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 उनके खिलाब हमने नाशीक में बहुत बड़ा अंदोलन किया साथ दिन तक अंदोलन चला हमने गधों का मुर्चा भी निकाला पुलिस ने हमारे गधे जप्त किये लेकिन कोई निउस पेपर में नहीं चपी अब मैं पत्रकार रहा हूँ लोकमत से तब जुडा ही था नौ साल तक मैं लोकमत में कॉलम लिखता था यूद कॉलम और अंदश रद्धा इस विशे पर कॉलम लिखता था पत्रकार सभी एक दूसरे को जानते हैं पत्रकारों ने मुझे धेरे से कहा कि एक एक पेज अड़टाइजमेंट मिलती है तो आपकी बात हम कैसे चाप सकते हैं तब मैंने प्रेस कॉनवरंस में कहा था कि हमारा नाकपूर ऐसा नहीं है नाकपूर किसी एड़डाइजमेंट के नीचे दपता नहीं है हिम्मत है तो महराज ने नाकपूर में आना है और वो उसको इतना विश्वास था क्योंकि वो गुजरात में घुमता था मद्यप्रदेश में घुमता था पूरे महराष्ट में जाता था उसको लगा नाकपूर ऐसी क्या चीज़ है नाकपूर में भी आया और नाकपूर में मुझे अंदश्रद्दा निर्बुलन समीती ने बुलाया इसी जाहिरात करकर आया अब पहले हमने तो उसके सामने बीस पैसे में पत्थर बेचने शुरू किये जैसे पत्थर वो बेच था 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 बीस रुपए के खंबायत से मंगवाए साथ-ाथ पैसे में वो पत्थर पढ़ते थे आने जाने का खरचा जोड़के हमने बीस पैसे लगाए लोग भी इतने हुशियार कि हमसे बीस पैसे का पत्थर खरीदते थे क्योंकि उसको जाहिर करना पड़ा था कि वो लोगों को ठकता नहीं है चारसो बिस के कलम के अंदर गत ना आये इसलिए उसने अपने जाहिरात में लिखा था कि अगर आप ये पत्थर वापिस करना चाहे तो आपके बीस रुपे वापिस मिलेंगे तो लोग क्या करते थे हमसे बीस नए पैसे का पत्थर खरीदते थे उससे जो पत्थर लिया है उसी रंग का और ये पत्थर उसको पापिस देते थे बीस रुपे लेते थे और उसका पत्थर अपने जेब में रखते थे कि शायद ये राशी का पत्थर है तो कुछ फाइदा मिले तो हमारे ध्यान में आया कि ये अंदश रद्धा निर्वुलन क्या प्रकार है कैसा होगा इस से सुबहत धर्मादिकारी यहां के एडोकेट है हम दोनों लॉव कॉलेज में साथ में पढ़ते थे मैंने उनसे बिनन दिगी कि कोई कानून है कि इसके तहत काम में आएगा उन्होंने अपने सभी LLM के स्टूडंट्स भीड़ा दिये और यह LLM के स्टूडंट में एक देव नाम के स्टूडंट है जो आगे चल कर हाई कोट के जज़ बने उनको सुबह चार बजे यह कानून मिला वो मुझे सुबह चार बजे मेरा घर ढूंटे ढूंटे आए हम दोनोंने अपना दिमाग लगा कर जितना दिमाग लग सकता है मेरा वो तो LLM कर रहे थे उनका दिमाग ज़्यादा चल रहा था मैंने बीच में ही छोड़ दिया था इसलिए मेरा दिमाग उतना नहीं चल रहा था तो हमने अपना दोनों ने दिमाग लगाया और ध्यान में आया कि ये कानून इसको लागू होता है विजय कामले नाम के DCP थे इस जोन के उनको जाकर हम बिढ़ गे उन्होंने बड़े बारिकी से इसकात को समझा PP को पब्लिक प्रोसेकुटर को बुलाया मैं और दोनों उनको समझा रहे घंटा भर तक PP को कि कैसे कानून लगू होता है और PP कहे रहे कि कानून लगू ही नहीं होता है तब फिर मैंने पहले बार देखा विजय जी कामले जो DCP है उनका रौद्र रूप वो इतने चिड़ गए थे PP को नाकपूर के प्रधान PP को कहने लग गए कि आप ऐसे ही हम अपसर को ठकते है क्या अच्छा हो गया मैं लॉग रैजिवेट हो आप बाजू हट जाइए मेरे पास अधीकार है मैं सब कुछ कर लूँगा और उन्होंने तई किया F.I.R. दाखल करने का हम रहा देख रहे है F.I.R. नी दाखल कर रहे है F.I.R. नी दाखल कर रहे है क्या हो गया वो कहते थे शामराओ चुप रहो मैं देखता हूं क्या करना है और उन्होंने बराबर शनिवार के शाम को पाज बजे F.I.R. दाखल करकर उस आदमे को अरेस्ट की हतकडिया लगाई उसके पहले मुझे इतला दिया मैंने पूरे प्रेस को महां बुलाया और सारे प्रेस ने हतकडिया लगाई हुई उनकी फोटो सारे पेपर्स में छाप दी शनिवार पाच को उनको अरेस्ट होने के कारण रविवार को छुटी थी सुमवार तक उनको अंदर रहना पड़ा पॉलिस कस्टडी में रहना पड़ा तब हमारे ध्यान में आया कि हमारे विजय कामली जी ने क्यों जल्दी काम नहीं किया जब भी मुझे वो मिलते बाद में मुंबई में कमिशनर थे जब भी वो मिलते थे मुझे हमेशे आद दिलाते थे कि क्यों मैंने वो ड्रग्स and magic remedies एक मैंने बुला सर आपके कारणी ही वो मिला है आपके कारणी वो चालू हुआ है और उसके अंदर कई लोगों को हम आस तक ज लगता है बहरा सुनने लगता है लंगड़ा चलने लगता है और ये सब येशु की कुरुपा से या फिर येशु की प्रार्थना से होता है हमारी यहां कस्तुर चन पार्क में इस धंग का एक आयोजन हुआ तब मैं मुंबई शिफ्ट हो चुका था हमारे उमेज बबू बेहरीज जी देशमोक इन गुरूप ने वहाँ पहले अंदोलन किया और जादू टोना विरोधी कानुन नाइंटिन फिफ्टी फॉर जो है स्वरी ड्रॉग्स एंड मैजिक रेमेडिज एक नाइंटिन फिफ्टी फॉर जो है उसके तहत अपरात दर्च करवाया और कि के चार मिशनरीज फॉरेनर्स थे उनके नाम भी याद रखना बड़ा मुश्किल है वो कह रहे थे कि भाई मैं पूरे दुनिया में हम गुमते इस धंग कोई कानून हो सकता है कि जो हमें अरेस्ट कर सकता है यह उनके लिए बहुत अचरच की बात थे फिर साब उसके पह के बाबा माने जाते है कलकत्ता में ँनका हेर उफिस होता है रूसके वो चीफ है वो पहले अकुला में आये रामस नहीं पंथ बहुत अमीर लोगों का पंथ है बहुत पड़े लिखे लड़के इसमें होते हैं उन्होंने कुछ विरोध करने का प्रयास किया उनको भगा दिया गया अमराउती के लड़कों ने उनको विरोध करने का प्रयास किया उन पर बंदू के तानी गई वे लोग उनमें डॉक्टर मारू मेरे मित्र थे वो लेकर सबको आए मेरे पास तब मैं किसी दोरे पर जा रहा था मैंने का ठीक है मैं दोरे से वापिस आऊंगा फिर देखते हैं पाइलट बाबा को ये सब इंजिनिंग और अपको क्या मजाक लग रही है कि बाबा की आऊंगा और एक दिन में उनको सल्टा दूँगा बहुत ऐसा दबंग है वैसा दबंग है और पूरी जानकरी उन्होंने मेरे सामने रख दी क्या जान करें थी कि ये बाबा हर व्यक्ति को कहता था अपने प्रवचन में कि पुरुषों को प्राप्त करने के लिए मोक्ष प्राप्त करने के लिए नव मार्ग उपलब्द होते लेकिन स्त्रीयों को दस मार्ग उपलब्द होते पुरुशों के सामने ये दसवा मार्ग वो कभी बताते नहीं और स्त्रीयों को कहते थे कि तुम अगर दिक्षा लोगी, तो तुम्हें दसवा मार्ग प्राप्त होगा, तुम्हें दसवे मार्ग से मोक्ष प्राप्त होगा, और केवल तुम्हें प्राप्त नहीं होगा, तुम्हारे पती को प्राप्त होगा, तुम्हारे पिता को प्राप्त होगा, तुम्हारे भा और पती ने अगर कोई भी श्रम नहीं किये तो भी उनको मोक्ष प्राप्त होगा और ये जो दस्वा मार गए वो महराज के साथ में शारिरिक सम्मंद बनाएं तो उस मार्क के जरिये मोक्ष प्राप्त होता है ये सब प्रूफ मेरे पास आ गए थे हमारी पूरी टीम फिर से हुमेज बबू चोबे हरिज दिश्मूग बागी काफी लोग मेरे साथ में हम सब लोग गए इसमें अडचन हमारी ऐसी थी कि हमारे एक डॉक्तर मित्र हमको बहुत मदद करते थे और उने के चाचा के यहां सब कुछ हो रहा था वहीं पर ये महाराज का मुकाम था और वहा यूट्यूब चानल है उस पर बहुत विस्तार से मैंने रखी है आप वहां जाकर अवश्य देखे और सब बात को समझ ले जब सुंदरदास महराज बदमाशी करते हैं लोगों को ठकते हैं जूड बोलते हैं यह हमने अपने इंटर्वियों में साबित किया तो वहां के सब लड़के जो लोग थे वो चीड़ गए थे स्त्रिया उनको पकड़ कर बैठी थी छोड़ने के लिए तैयार नहीं थी और वो हमसे बिनन्दी कर रहे थे कि रुपया आप बाबा को छोड़ दीजिए कम से कम हमारे घर के अंदर कुछ मत किजिए हमने का ठीक है डॉक्टर सा पुलिस आयुक्त थे मेंडोसा सहाब उनका बहुत नाम था सबी लोग उनको बहुत रिस्पेक्ट करते थे याने वे जब भी किसी दुकान में जाते थे तो पुलिस की गाड़ी लेकर नहीं जाते थे उनकी बीबी रिक्षा से जाते थी किसी दुकानदार ने अगर कहा मैं गधे पर बिठा कर फोटो निकालना चाहते हैं आपके पुलिस बीच में नहीं आनी चाहिए वो बोले आप कभी कानून हाथ में नहीं लोगे हम कानून तो बिलकुल हाथ में नहीं लेते हैं आपको तो मालूम है मैन हैंडल कभी करते नहीं किसी को मार पढ़ने नहीं देते, ठीक है लेकिन एक मिनिट के उपर समय मत लगाओ, किवल फोटो निकालने तक उनको बिठाओ, उतना ही करो, और हम गधा लेकर आ रहे तब तक ये महराज को कार में बिठाके गाओ के बाहर छोड़के राये थे, तो ये सुन्दरदास महराज भी यहां से भाग गए, अब उन लोगों ने हमारे साथ में विश्वास घात किया, इसका हमको बहुत बड़ा दुख हुआ, लेकिन हम भी बात को समझते थे, पास साल तक मैं इस बारे में कुछ बोल नहीं सकता था, क्योंकि इसमें सबसे बुरी बात थे, कि जिस लड़की को दिक्षा दी जाते थे, उसका प्रोसेशन निकाला जाता था, और सब आस पास के लोगों को पता चलता था, कि सुन्दरदास महराज ने इसको दिक्षा दी है, अगर मेरे कॉलम में मैं लिखता, दिक्षा का मतलब क्या है, तो वो सभी लड़किया बदनाम हो जाते, क्यो अने बाबा के साथ में संबंद रखा, इसलिए दिक्षा प्राप्त हुई, और इसलिए उसका प्रोसेशन तके उसको प्रतिष्ठा मिले, उसको भी लगे कि मैंने बहुत पवित्र काम किया है, मुझे भी मोक्ष मिलेगा, मेरे पिता जी को भी मोक्ष मिलेगा, मेरे महराज चांद तारा चमतकार कामठे में हुआ अभी आप सभी जानते हो कम से कम पूर्द पेपर्स के मैगजिन से माध्यम से आप जानते हो कि जब भी दरगे में कोई अनुचित घटना होती है तो हम वहां जाकर काम करते हैं मीरादातार के दरगे हो नाशिक का हो मुंबई का हो पुने का हो या फिर सैलानी के दरगे हो यहां का भी दरगा हो वहाँ भी हम यह सब काम करते आएं दरगों के बारे में जब भी हम कोई कदम उठाते हैं तो मुस्लिम लोगों की हमेशा हमको साथ मिलती है लेकिन वे मुस्लिम लोग बहुत ही सेंसिटिव होते हैं मस्जिद के बारे में कामठी के मस्जित में चांद तारा चमकने लग गया और सब पेपर्स और सब जगह छपकर आने लग गया कि ये चमतकार है बड़ा चमतकार है बड़ा चमतकार है और वहां पर उमेश बबु चोबे हरी जी देशमोक इन सब टीम ने जाकर लोगों को समझाया उस चमतकार के प इसलिए मुझे हमेशा कहते हैं लोग कि आप क्या करते हो कि हिंदू बाबाओ को ही एक स्पेस करते हो इसलिए मैं ये उधारन आपके सामने रख रहा हूं मौरिस सेरिल्लो नाम का एक पादरी बिशनरी मुंबई में आया जहां बाएसाब ठाकरी जी की हमेशा सभा होती है शिवाजी पारक में इसका चंगाई सभा आयोजन हुआ वह ये अंधा देखता है बहरा चलने लगता है लंगड़ा चलने लगता है बहरा सुनने लगता है वाला उसके खिलाप हमने कंप्लेंट डायर की पूलिस ने धीरे से मेरे कान में बता दिया कि सर मैं कुछ करने ही सक किया हाई कोट बंध होते समय में जरा मेरे अडूकेट संगवी नाम के यंग थे वो बखिल का कोड़ भी पहिने वे नहीं तक खड़े हो गए पहले तो न्यायमूर्ति ने उनने डाटा जब विशे सुना वो आधे पाउन घंडे तक रुके और उन्होंने निर्णे दिया लिखित्स वरूप में कि इमिजेट एक्शन ले ये कानून के तहत इमिजेट एक्शन लेना आवश्यक है जादू टोना विरोथ स्वरी ड्रॉग्स एंड मैजिक रेमिडि़िस एक्ट के तहप मैं वापिस आया जो एडिशनल सीपी थे वो मुसलिम थे आगे चलकर वो मु से जगणने लग गए कि आप हिंदू लोग दूसरे धर्मों के लोगों को तकलीब देते हो मैंने बोला मैं रोज गाली खाता हूँ कि आप हिंदू ओकर हिंदू ओको तकलीब देते हो और आप कह रहे हो कि दूसरे धर्मों को लोगों को तकलीब देते हो वो सुनने को तया लोगों वीमान में बिठायकर एरोपलेन में बिठायकर अमरेका भेज दिया गया क्योंकि वो अमेरिकन था उसका तिसरा दिन रद्ध हुआ दस-दस हजार लोग वहां एकठा होते थे तो नाकूर शहरी केवल पोलखोल शहर ऐसा नहीं है अखिल भारती अंदश रद्धा नि से पहले मैं फिर से एक बार रिपिट करू कि महराजी के रामकथा के बारे में मेरा कोई अबजेक्शन नहीं है उसका मैं हमेशा स्वागत ही करूंगा लेकिन रामकथा के साथ में वो जो दिव्य दरबार भराते हैं उस दिव्य दरबार में वो क्या क्या करते हैं आपके सा चमतकार आप केवल ये शब्द टाइट टाइप करेंगे तो आपको ये वीडियो मिल जाएगा फिर से मैं एक बार रिपेट कर रहा हूं जो लोग कहते हैं दिवे शक्तिया नहीं होती वो आखे खोल कर देख ले ये चमतकार इस वीडियो में एक पंधरा याने एक मिनिट पं होंगा एक मिनिट पंधरा सेकंड से लेकर तीन मिनिट एक कावन सेकंड तक याने शुरुवात में ही ये बात है इसलिए आप इजिली उसको देख पाओगे अपने भक्त को महराज पुछते हैं आपने किसी को परची दिया था क्या याने जानकरी दी थी क्या भक्त के इताई नहीं नहीं महराज पुछते है आपने किसी को नाम दिया था क्या हमें नाम और उमर सहीद कैसे पता चला यानि महराज वहाँ बताते हैं आभास निर्माइन करते हैं माईग पर से लोगों के सामने कि इस भक्त का नाम और उसकी उमर उनोंने पैचानी है बक्त कहता है कि बागेश्वरी की एक रुपा है बाला जी की एक रुपा है इसलिए आपने पहिचाना याने यहाँ पर ये दावा सिद्ध होता है कि महराज ये आभास निर्मान करते है कि वो अपने आप भक्त का नाम भी पैचानते है और उसकी उमर कितनी है ये भी पैचानते है उसी में आगे है उन्होंने भक्त के सामने भक्त कहेता है कि माताजी की तबियत बहुत खराब रहती है उनकी हम बहुत दवा कर चुके वगरे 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 फिर महाराज कहते है कि विकास नामक बालक मा की अरजी लेकर आया मा बिमार है अगर आप ये विडियो देखेंगे तो बाबा इसे आभास निर्मान करता है वो परचिया पहले लिखता है और बाद में वो जानकरी लोगों को बताता है तो उसकी दिव्य शक्ती के कारण या फिर दिव्य शक्ती के आधार पर ये जानकरी उनको पहले से पता चलती है ऐसा वो आभास निर्मान करते है वैसा वो दावा करते है heading जो लोग कहतें दिवे शक्तिया नहीं होती वो आखे खोल कर देख ले ये चमतकार ये तो heading ये वीडियो का और ये उन्हीं के तरफ से प्रसारेथ हुआ वीडियो है हाला कि बाकी कोई भी प्रूफ की आवशक्ता नहीं है केवल ये जो हेडिंग है जो लोग कहते हैं दिव्य शक्तियाद नहीं होते वो आकहे खोल कर देख ले ये चमतकार ये हेडिंग पर ही केसदा लागू होती है बाकी और किसी प्रूफ की जरूरत भी नहीं पड़ती है इसके बावजूद बाला बाबा कहते हैं मा बीमार है भूद बाता की समस्या है सन 1992 से तंत्र है उन पर सर 1992 में उनको खाने में खिला गया था भोजन में खिलाया गया था अपचन होना तूटता गला पकड़ना जकड़न होना कई बार सास रोखना बंदन करवाया कई बार उतारा करवाया तंत्र करवाया अनुष्ठान करवाया मुसल्मानी पीर विद्या का प्रयोग है रानी नाम की अवरत ने इसका पूरा शडियंद्र रचा है और वो ये भी कहते कि रानी तुमारे नजदिक की विक्तिया ने रिष्टेदार है अब मित्रो ये विक्ति कहता है कि खिलाया गया भोजन में खिलाया गया तूटता गला पकड़ता जकड़न होता कई बार सास रोकता बंधन क करवाया कई बार उतारा करवाया तंत्र करवाया मुसल्मानी विद्या का प्रयोग है ये दोनों कानून के तहत अपराद है जादू टोना विरोधी कानून में अनूसूची में दूसरा हिस्सा जो है कोई भी अगर चमतकार का प्रयोग प्रदर्शित करकर उससे पैसे प्र थेक प्राप्ति करता है तो वो कानूनन अपराद है और महराज के दिव्य दर्बार में जो नाकपूर में लोगों को अरजी लगाने थे उनको एक हजार रुपे बैंक में भरने थे उसके अकाउंट्स भी हमने पत्रकारों को दिये हैं हमारे कारेकरता ने जो एक हजार रुपे भरे उसकी परची हमने पुलिस के सामने साधर की है तो जादू टोना विरोधी कानून का ये दूसरा अनुसुची में का जो है हिस्सा वो लागू होता है ये जो मैंने आपके सामने कहा कि भूत लगाया तोटका किया मंद्र तंद्र किया मुसल्मानी विद्या का प्रयोग किया और रानी नाम के अउरत ने किया ये इसी कानून के तहट जादू टोना विरोधी कानून के तहट अनुसुची सिक्स के अनुसार गुना है भूत लगाना मंद्र तंद्र करना जादू टोना करना अगर ऐसा कोई आरोप करता है तो वो भी कानुनन अप्राध है यहां तो व्यक्ति का नाम बताया जाता है कि रानी नाम के व्यक्ति ने ये किया है तो ये कानुन डारेक्ली लगू होता है इतना ही नहीं तो इन्होंने ये भी कहा कि इसको जकडन होता है कई बार सास रोकता है तूटता गला पकड़ता है ज लकडन होना वगरे वगरे अपचन होना, Drugs and Magic Remedies Act 1954 के अनुसार जिसको डॉक्टर के डिग्री प्राप्त नहीं है, स्टेट या फिर केंद्र ने जो डिग्री दी नहीं है, ऐसी डिग्री न प्राप्त होने वाले किसी भी व्यक्ति ने, अगर किसी भी रोक के बारे में डाइग्नोसिस करता है, याने उसको पहचानता है, या फिर उसके ट्रीटमेंट करता है, या फिर उसको क्योर करने का दावा करता है, तो ऐसा केवल बोलना कानुनन अपराद है, क्योंकि इसमें advertisement की जो वैख्या की गई है वो बोलना भी advertisement है चपके आने की आवशक्ता नहीं है और यहां तो वीडियो उपलब्द है वीडियो में अलड़ी वो बोल रहे है महराज के मुह से यह सब निकल रहा है इससे बड़ा proof क्या हो सकता है इसलिए drugs and magic remedies act भी लगू होता है जादू टोना विरोधी कानून भी लगू होता है और जादू टोना विरोधी कानून के अनुसूची में का आठवा कलम भी लगू होता है यह आठवे में कहा गया है कि कोई अगर दूसरी चीजों के आधार पर आपको शरीरिक बिमारी हुई ऐसा कहता है विडियो के एक हिस्से के लिए दो कानून लगू होते है और जादू टोना विरोधी कानून के तहत के तीन-तीन प्रावधान लगू होते हैं जबकि एक प्रावधान भी एफायर दर्च करने के लिए और गुना साबित होने के लिए काफी है इस कानून में दुसरे कोई प्रूफ्स नहीं लगते हैं केवल वीडियो रेकॉरडिंग इस सफिशेंट प्रूफ क्योंकि जदू टोड़ा विरोधी कानून के तहत केवल प्रचार करना प्रसार करना ये भी कानून अनप्राध है और ये गटना कहा गटती है इसका कोई सम्मंद नहीं स्वतंद्र प्रचार प्रसार करना कानुनन अप्राध है इसलिए महराश के दाइरे में लोग ये वीडियो सुन रहे इसके आधार पर उन पर केस दाइर होती है कंपल्सरी होती है मित्रो ऐसे कई उधारणे में अभी कितने उधारण देऊ इसी में आखरी में उन्होंने कहा है याने उसका समय अगर आप ये पढ़ते जाएगे तो ये पुरा किस्सा तीन एक कवन तक है उसी में है कि महराज कहते हैं कि भग के घर के आलमारी में एक पुडिया रखी है याने महराज दावा करते है कि उसके घर में कौन से रूम में कौन से आलमारी में क्या चीज़े रखी है और पास में लाल कपड़ा रखा है ये भी कहते हैं तो इन में इसी दिव्य शक्ति है कि ये कही भी जाकर देख सकते हैं तो मित्रो कही भी जाकर देख सकना इसको क्लेरोवाइंस कहते हैं अपने आम लोगों का नाम जानना अपने आप लोगों की उमर जानना ये भी दिव्य शक्ति का हिस्सा है दिव्वे शक्ति इसको कहते हैं या फिर हम अंतरग्यान कहते हैं तो ये सब दावे इनके हैं कई वीडियोज मैं मैं आपको कितने पुरूप देते रहूं ये सभी पुरूप समने पुलिस के सामने जो जमा किये वो पत्रकारों के सामने भी जमा किये है पत्रकारों के पास मैं इसके सभी हिस्से लिखित रूप में हमने दिये है तो मित्रों मैं बाकी सभी वीडियो आपको बताते नहीं रहता हूँ केवल एक दो चीजे मैं एड़ कर दूँगा दूसरा एक वीडियो है जिसमें वो कहते है वीडियो का टाइटल है पती पत्नी के बीच में मोबाईल कितना खतरनाक हो सकता है इस वीडियो में एक मिनिट छे सेकंद से लेकर दो मिनिट पैतिस सेकंद तक वो कहते है पत्नी आपकी विचित्र है घमेंडी है आपकी भी गलती है मोबाईल के करेंट लेश शुरू हुआ है तुम भी कम नहीं हो इलू-इलू करते हो महराज कहते हैं अपने भक्तकों कि तुम भी अपने पत्नी से कम नहीं हो तुम भी इलू-इलू करते हो यानि इसका मतलब पत्नी भी इलू-इलू करती है और ये भी एलू-ईलू करता है दुसरों के साथ, पती पतने के साथ, एक दुसरे के साथ मैं नहीं अब ऐसा एकषा रेस तरी के बारे में कहेना, जाहीर तरी के से कहेना ये माइक पर हो रहा है, रेकौर्ड हो रहा है और आगे चल कर वो कहते हैं गल्ती तुमारी है मोबाइल के करण क्लेश शुरू हो तुम भी कम नहीं हो इलिलू करते हो आगे करते हैं यह देखो सुन लो भाईया जो पूछ सको वही पुछना मारे भारे भाई भाई में सिगनल है मारे भाई भाई में सिगनल है उनका भाई यानि उनके हाथ में रखे हुई गदा उनका दावा ऐसा है कि गदा के मध्यम से उनको सब पता चलता है और आगे वो धमकी देते है तुमने कौन-कौन से होटल में कौन-कौन से काण किये सब हमको पता है याने अपने इलू-इलू के साथ में ये भक्त कौन-कौन से होटल में जाता था, क्या-क्या करता था, ये सभी महराज को वो उनकी गदा बता देती है, ये यहाँ पर वो कहते हैं और बाद में आखरी में इसी वीडियो में कहते हैं जो पाच मिनिट आठ सेकंड से लेकर पाच मिनिट बीस सेकंड तक है, एक भी बहुत कमरे से बोलो, जोर से बोलो उनको माइक पर डिकलियर करने को लगाते हैं और महराज कहते हैं अब कट जाओ, नहीं तो हम तुमारे याने महराज को केवल भक्त को देखकर उनकी इलू-इलू कोन है, ये भी समझता है, ये मोहदय इलू-इलू को लेकर कौन-कौन से होटल में गए, ये भी समझता है, और एतना ही नहीं तो उनका मोबाइल नंबर क्या है, इलू-इलू का, ये भी समझता है, कितने यह सब दावे वीडियो में भरे पड़े हैं मैं सबकी सब आपके सामने रखकर आपका और मेरा समय बरबाद करना नहीं चाहूंगा आप इसको देखिए फिर सवाल ऐसा आया कि जो यहां पर लगा नाकपूर में उसमें कुछ है कि नहीं नाकपूर में जो लगा दरबार जिस प्रेश्वर धाम सरकार का दिव्य दरबार जानेवारी दोजार तेईस सुबह नौ बज़े से यह पूरा जो वीडियो है तीन गंटे का है दो मिनिट स्वारी दो गंटे 58 मिनिट और 38 सेकंद का वीडियो है उसमें महाराज क्या-क्या दावे करते हैं बहुत बादा की सवा कारी आती है उपद्रव किया है गंदी तंत्रिक क्रिया है तबियत ठीक नहीं रहती तातकान मुरुत्यू अभी तक में पाच मुरुत्यू हुई है पित्रदोश के कारण और यहां पर एक बहुत ही विनोध है जो सामके सामने में रखूंगा सबसे पहले महाराज भक्त उन फिर थोड़ी देर बाद एक दो मिनिट इदर उदर होने के बाद में महाराज बोलते हैं तुमारे पिता जी का नाम शंकरलाल है जोर से माइक पर चिलाते हैं तुमारे पिता जी का नाम शंकरलाल है आगे चल कर वो बोलते हैं माइक से बलो आपके पिता का नाम शंकरलाल है नहीं तो तुमारे सब कांड खोल देंगे उसने खुद पूछा महाराज ने भक्त ने बताया मेरे पिता जी का नाम शंकरलाल है महाराज कहते हैं कि हमने पैचाना तुमारे पिता जी का नाम शंकरलाल है माइक पर बोलो नहीं तो तुम्हारे सब कांड खोल देंगे अब विचारा सही में श्रद्दा रखने वाला भक्त कितना डरा होगा माइक में और क्या बोलेगा विचारा दूसरा कुछ बोलने कि हिम्मत करेगा क्या क्योंकि उसको तो सही में लगता है कि महाराज खुद भगवान के अवतार है या फिर महाराज में दिवे शक्तिया है अब ऐसी चीजे करने वाला ये व्यक्ति अभी इसके बारे में मैं आपको क्या बोलू तो मित्रो जो दिवे दरबार नाकपुर में भरा है उसको भी ये कानून दोनों कानून लगू होते हैं जादू टोना विरूदी कानून और ड्रग्ज एंड मैजिक रेमेडिस एक्ट दोनों लगू होते हैं और ये कानून इतना व्यापक है कि जो इस धंग की कृती करता है या फिर इस धंग की प्रचार प्रसार करता है उसको जो जो साथ देता है मोटिवेशन देता है ऐसे कामों का आयोजन करता है वे सभी के सभी दोशी है और उनको इक्वल सजा का प्रावधान है इसके साथ में इस कानून में ये कानून का हर शब्द मैंने फाइनल किया है करीबन देड़ सो में इसके लिए चर्चा की सभी पक्षों के प्रमुखों से इस बारे में चर्चा की शिवसियना के प्रमुक उद्दव जी ठाकरे जी से दो बार इसके बारे में चर्चा हुई सुभाज देशाई जी से बारे में चर्चा हुई नितीन जी गड़करी जब अध्यक्ष थे बीजेपी के महराश्ट के 2005 के दर्मियान तब उनके साथ में चर्चा हुई उन्होंने बहुत मुझे सहयोग किया मेरे साथ में हम कॉलेज जीवन से अच्छे मित्र रहे हैं विवेक अनन के दोनों फैन रहे हैं और नितीन गड़करी जी ने अशोक मोड़क नाम के डॉक्टर अशोक मोड़क एमेले थे उनको बीजेपी के और से इस कानून की बारी किया देखने के लिए डेपिट किया थे और उनको गोपिनात मुंडे से लेकर सबने समर्थन दिया है ठीक है जो मोड़क जी कहेंगे वो हम बाजबीजेपी को मानने है और अशोक मोड़क ने जो जो सुझाया वो सभी के सभी सुझाओ इस कानून में आए है उद्धव जी ठाकरे जी ने जो जो सुझाओ दिये वो सभी इस कानून में आए है 2013 में जब उद्धव जी ठाकरे जी से मैं धाई घंटे तक इस कानून के बारे में चर्चा करता रहा तब मेरी अपेक्षा थी कि वो कहेंगे इस कानून को मेरा समर्थन है लेकिन उन्होंने बिलकुल वो नहीं कहा उन्होंने ढाई गंटा के चर्चा के बाद में क्योंकि उनके पास बहुत कंप्लेंट जाती थी इस कानून के खिलाब के ये कानून धर्मविरोध ही है वैसा है वैसा है वैसा है इसलिए उन्होंने जो जो सुना था उस हर बारे में मुझे बारी किसे वो पूछ रहे थे, इसलिए धाई गंटे लग गए इस चर्चा को, उसके बाद वो बोले, ये कानून बहुत अच्छा बना है, केवल मुझे नहीं बोले, बाद में टीवी पर भी बोले, इसलिए सब लोगों ने आपने सुना होगा, मेरे आजोबा के लाने के लिए खुद प्रयास करूंगा, जिन जिन लोगों की इस कानून के बारे में गलत फैमिया है, उनों के गलत फैमिया दूर करने का प्रयास करूंगा, अगर मैं समझा नहीं पाया तो आपको बुलाऊंगा, और एक मत से ये महराष्ट में कानून पारित होना ये ऐसी अपक्षा है, उद्धव जी ठाकरे जी ने जो कहा, बाद में उन्होंने नाशिक में प्रेस कॉनफरेंस में टीवी के सामने यही बात दो राए, देवेंद्र जी से मेरा संबंध पहले से रहा है, उनके पिदा जी गंगादर जी फड़नवीज जब मैं जेल से दोजार तेरा में देवेंद्र फड़नवीज जी भाजप के बीजेपी के अध्यक्ष थे, बहुत अच्छे वकीले कानून की बारिकिया उनको बहुत समझती है, दोजार पाच में उन्होंने कहा था कि ये कानून के खिलाप आई कोड और सुप्रिम कोड में केस जाएगी, इसलिए ये कानून में एक भी चीज ऐसी नहीं होनी चाहिए, जो घटना विरोधी होगी, कॉंस्टिटिशन के खिलाप होगी, और इसलिए वो बात जो उन्होंने मेरे दिमाग में डाली, वो मेरे दिमाग में बहुत अच्छे डंग से बैट गई, और मैंने सुप्रिम कोर माराठी में लिखने की आदत नहीं बचे थे, सुप्रिम कोर्टे नयमूर्ती रही चुके थे, लेकिन पहले तो उन्होंने मुझे कहा कि शाहू माहराज ने जो माराठी में कानून लिखे, उसका अभ्यास करो और लिखो, पहले इंगलीश में लिखते हो, फिर माराठी में मैं ऐसे भाशांदर करते हो कि लोगों को समझ में नहीं आता और केवल वकिलों के धंदे चलते हैं, ऐसा कानून मन बताओ, मराठी में पहले लिखो, उसका ट्रांसलेशन इंगलीश में होगा, तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि अभी मैं कोलापूर के शाहु माराज के का कानून का अभ्यास करूंगा, फिर मैं लिखूंगा, इसमें बहुत समय जाएंगा, समय कम है, अभी अधिवेशन है, उसमें पारित होने की आवशकता है, तब वे खुद बैठे दो दिन मेरे साथ में और हमने पूरा मराठी में ड्राफ्टेंग किया, तो इसलिए उसमें इसी एक भी बात में रहे, जो कॉंस्टिटिशन के खिलाफ हो, धर्म स्वतंद्रता के खिलाफ हो, धर्म प्रचार के खिलाफ हो, जो कॉंस्टिटिशन के फंडमेंटल राइट में 25 में आता है, उसके खिलाफ हो, ये केर लेकर ये कानून को बनाया गया है, देवेंद्र ज इसी बात करते हुए बहुत विस्तार से इसकी चर्चा हुई चर्चा होने के बाद में देविंद्र जी को मैंने एक ही बात कहिए कि जब आप इस कानून के खिलाब बोलते हो क्योंकि अल्रेडी बुद्ध टीवी पर नाकपुर में वो बोल चुके थे तब लोगों को बहुत अटपटा लगता है और उनको धक्का पोश्टा है कि आप जैसा पढ़ा लिखा सुल्जयावव अव्यक्ति अंदविश्वास का कैसे समर्थन करता है एकदम से उन्होंने खिल-खिल कर हस दिये और मेरे ध्यान में आएगा कि अभी आया था कि अभी ये समर्थन देंगे फ प्रकास जी आमबेटकर जी ने भी इस कानून का समर्थन किया हमेशा मेरे काम के साथ में जुड़े रहे समर्थन करते रहे जोगेंद्र जी कवाड़ी तो बहुत अच्छे मित्र है तीनों अरपियाए के गुट ने इस कानून का समर्थन किया पहले 2005 के दर्मयान मंसे के उनके भी आजुबा है, ग्रैंड फादर है, उनके विचारों का ये कानून है। मित्रो महराष्ट में 2013 के डिसेंबर में ये कानून सम्मत हुआ, सभी पक्षों के, सभी पार्टियों के सहमती से, किसी एक का भी इसको विरोध नहीं था। और ये जो कानून है, जब सरकार बदली, क्योंकि ये कानून जब बना, उसके बाद में कमिटी गढ़ित हुई, जादू टुना विरोधी कानून, प्रचार प्रसार अम्मल बजावनी समिती, जिसका मैं सहध्यक्ष बना, उसके जरी एक काम के शुरुवात हुई, उसके बाद में सरकार बदली, देवेंद्र जी फढ़नविस, खुद मुख्यमंत्री बने, देवेंद्र जी से मैं और उमेज बबु चोवे, दो लोग हम केवल बात कर रहे थे, उनके घर में, पूजा का समय उन्होंने रखा था, उस समय हम मिले थे, जब पहला अधिवेशन नाकपुर में हो रहा था तब की बात, उमेज बबु चोवे को बचपन से जानते थे, क्योंकि गंगादर रहो फढ़नविस और दोनों कॉर्पोरेटर थे, और एकी स्कूटर पर एक साथ में घुमते थे, उमेज चोवे और मुझे दोनों को देवेंद्र जी फढ़नविस इन्होंने आश्वासन दिया, मैंने प तो काम की अच्छे डंग से शुरुआत हो सकती है, क्योंकि काम की अलड़ी शुरुआत हो चुकी है, तब उन्होंने कहा कि मैं दस करोड रुपे सैंक्शन करूंगा, आप सुधिर मुंगंटिवार इनसे बात कर लीजिए, वो अर्थमंत्री है, सुधिर मुंगंटिवार म मैं चक्कर काटता रहा मंत्रा लेके, फिर मेरे ध्यान में आया कि ये मुझे केबल घुमा रहे हैं, फिर मैंने उनको छोड़ दिया और यूट्यूब चैनल की शुरुवात की, जिसके जरिय में आज तक आप तक पहुंचते आया, उसके पहले का हिस्सा है, वो भी आपको बता दू, जब मैंने उद्धव जी ठाकरे और देवेंद्र जी फणनवी जी से बात की थी, तब दोनों ने मुझे एक ही सवाल पूछा थी, जो इंटर्प्रेटेशन आप इस कानून का हम को कह रहे हो, वो पुलिस अमल में लाएगी इसकी क्या गैरेंटी है, तब मैंने दोनों को आश्वासन दिया था कि पुलिस खास करकर दक्षता अधिकारी और बड़े अधिकारियों का ट्रेनिंग मैं खुद करूंगा, और इसलिए इसी इंटर्प्रेटेशन के तहत ये कानून अमल में लाया जाएगा, इसका मिस्यूज नहीं होगा, और फेर देवेंद में 40 पुलिस ट्रेनिंग मैंने किये, 7 घंडे पुलिस ट्रेनिंग चलता था, सभी बड़े अधिकारियों उसके लिए उपस्तित रहते थे, आखरे में पुलिस अधिकारियों से मैं पेपर छुड़वा लेता था इस कानून के बारे में, सभसते थे कि इतने साल हम को हो ख्यान में आता था कि इसकी बारीकिया पकड़ना कितना कठे न है, और आखरी मों मुझ में कहते थे कि अपने पूरे प्रोग्राम में ये पेपर छुड़ाने के कारण हमारे सभी आइडियास पुरी तरह से क्लियर हुए अब पुरे महराश का पुलिस का ट्रेनिंग करने वाला मैं, उसका आयोजन करने वाले गुरुहमंद्री देवेंद्र जी फड़नविस और ये धीरेंद्र कुरुष्ण जी महराश जिनको ये कानुन पुरी तरह से लागू होता है मैंने ये लिखित फॉर्म में उनके सामने सब दिया पुलिस के सामने और मुझे दिख रहा है पुलिस के अधिकारी मित्र होते हैं, धीरे से कान में कुछ कहते हैं, इसलिए पता भी चलता है उन पर इतना प्रेशर है कि वो कानुन के तहट कारवाई करने के लिए तैयार नहीं दिख रहे हैं अब मैं दो चीजे यहाँ आप सब के सामने कहूंगा, इसलिए इस सभाका योजन किया है मैंने पहले ही कहा कि धिरेंद्र महाराज का पोलखोल ये केवल इसका बहाना है पोलखोल तो हमारी मानसिक्ता को हमें करना है मित्रो, पुलिस एक्षन नहीं ले रही क्यों नहीं ले रही आप सब जानते हो देवेंद्र जी फड़नवीस यहां के पालक मंत्री है, ग्रोह मंत्री है, पुलिस के चीफ वे है उन्होंने इस कानून को सव प्रतिशत समर्थन दिया था हर बारिकी को समझ लिया था उनके ही ग्रोह मंत्री रहते, पुलिस के पुरे 40 ट्रेनिंग्स पुरे महराष्ट में हुए सब अधिकारियों के और जिस वेक्ति ने ये ट्रेनिंग्स लिये हैं, पुलिस को ये कानून समझाया है उसी ने लिखित फॉर्म में शिकायत दी है कि ये कानून यहां यहां लगू होता है मैंने यहां तक ACP को समझाया कि दक्षता अधिकारी पर ये जिम्मेदारी है कारवाई करने के और इस कानून में एक प्रावधान है कि जो इस कानून का उलंगन करने के लिए अप्रत्यक्ष सहायता करता है उस पर भी ये कानून लागू होता है और उस पर इकवल शिक्षा है अगर आप ये कानून के तहत F.I.R. दाखल करकर कारवाई नहीं करोगे तो आप पर भी ये कानून के तहत जुर्म साबित हो सकता है और आपको छे महा जेल में जाना पड़ सकता है मैंने A.C.P. जी को ये भी समझाया कि तब C.P. छुड़ जाएंगे आपके शायद राच्किया आका होंगे वो भी छुड़ जाएंगे अगर आप इस कानून के तहत कारवाई नहीं कर रहे हो तो कुरुपया उनके लेखी आदेश लीजिए ताकि आप कोट में साधर कर सकेंगे क्योंकि इस कानून के तहत अगर मुकदमा दायर नहीं होता है तो ये हाई कोट की अभेलना है हाई कोट में अवरंगाबाद पीठ ने एक निर्णाई दिया है दो बड़े नाम है न्याय मुर्ति नलावडे और नयाय मिलती शेवली कर बात ऐसी हुई थे कि हनुमान यंत्र था उसकी जाहिरात आते थे मनोच कुमार अनुराधा पौडवाल और भी कई ऐसे गायक थे अनुप जलोटा जिनके माध्यम से ये जाहिरात की जाते थे कि यंत्र अगर आप अपने घर में लगाते हो तो ये फाइदे मिलेंगे वो फाइदे मिलेंगे वो फाइदे मिलेंगे उसके खिलाप कंप्लेंट आई तब देवेंद्र फड़नवजजिकाराज था सामाजिक नयाय मंत्री ने ये कंप्लेंट मैं कमिटी का कैसे कैसे लगू होता है, यहां दोनों कानून लगू होते हैं, Drugs and Magic Remedies Act भी लगू होता है, और जदु टोना विरोधी कानून भी लगू होता है, ये सुनने के बाद भी, हमारे पुलिस ने कोई एक्शन नहीं ले, केस हाई कोट में गई, अवरंगापाद हाई कोड का निर्णाय आया वो निर्णाय भी मैंने एसीपी को सीपी को अटैच करकर दिया है ये निर्णाय में टीवी नलावडे और एमजी शेवली कर ये नियाय मुर्ती कहते है तुरंद सरकार ने इसके उपर केस दायर करनी चाहिए एक्शन लेनी चाहिए केवल इतना आदेश नहीं देते पुलिस को बहुत लताडते हैं सरकार को भी लताडते और आगे कहते हैं ये कानून का दायरा उन्होंने बढ़ा दिया उनके शब्द मैं आपको सुनाता हूँ हनुमान या अन्य किसी भी बाबा या भगवान के नाम से विशेश जादूई और अलोकिक बातों से इनसान को आनंदी बनेगा व्यवसाय में बडोतरी होगी प्रमोशन होगा पढ़ाई में सुधार होगा बिमारी ठीक होगी ऐसा कहना जताना भी कानूनन अपराद है जादू टोना विरोधी कानून के तीन कलम के अनुसार ये अपराद है याने उन्होंने अगर कोई भगवान के नाम पर इस ढंका आश्वासन देता है कि मैं तुमारी बिमारी ठीक करता हूँ तुम्हें व्यवसाय में बड़ोतरी होगी तुम्हें बच्चा होगा तुम्हारी शादी होगी ऐसा कोई आश्वासन देता है भगवान के नाम पर या किसी बाबा के नाम पर तो भी ये कानून लगू होगा ऐसा उनका आदेश है और हाइकोड का जज्जमेंट जो होता है वो हमेशा उस स्टेट के लिए कानून बनता है जब तक उसके विरोधी जज्जमेंट नहीं आये इसके तहट तो बाबा हर जगह मिलते है पूरा प्रेद दर्बारी इस पर डिपेंड है पूरा का पूरा दिव्य दर्बारी इस कानून के तहट आता है और फिर भी अगर नाकुर की पुलिस कानून दर्ज नहीं करेगी कानून के तहट अपराद दर्ज नहीं करेगी तो मेरा एक सवाल आप से है और देवेंदर जी फड़नविस इन से भी है उनके प्रती मेरे मन में बहुत ममत्व है क्योंकि उनके पिता जी के साथ में मैंने काम किया है वो मेरे बहुत बुजुर्ग होने के बावजूद मुझे इक्वली ट्रीट करते थे कंदे पर हट डाल कर बात करते थे और हमने साथ में काम किया तो मुझे हमेशा लगता है मेरे मित्र के पुत्र ही इस पतपर है तो मैं ये सवाल आपके सामने रख रहा हूँ उन्ने तक ये सवाल पहुचा है, अगर डायरेक्ली नहीं पहुचता है तो अगर आपने इतना गुणा होने के बाद भी दोनों कानुन का डाइरेक्ट उल्लंगन होने के बाद भी अगर नाकपूर कोलिस ये कानुन के तहट एफायर दर्ज नहीं करती और महराज को अरेस्ट नहीं होती तो लोगों तक क्या संदेश जाएगा लोग ये नहीं मानेंगे कि पुलिस नहीं ये किया है आम आदवी भी मानेगा कि देवेंद्र फड़न वे इस ग्रोह मंत्री है पालक मंत्री है नाकपूर के तो उनके कहने के बिना तो पुलिस बरताव करने की रही अब ये उदारण के तोर पर मुझे 149 के नोटिस दी गई भाई आपने लोगों की भावना ही नहीं दुखाना है धर्म के खिलाब कुछ करना नहीं वगएरे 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 होता है मुझे नोटिस दी पुलिस को इतना समय मिला मेरा 40 सालों का ट्रेक रिकॉर्ड है मैंने 20,000 से उपर इस विशे पर वैख्यान दिये हो गया आज उनको तोड़ा एक भी केस 40 सालों में दर्ज नहीं मेरे एक भी कारेक्रम में कभी कोई गड़बडी नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं है ट्रेक रिकॉर्ड रहा है और फिर भी पुलिस मुझे नोटिस थमाती है तो हमारे पाठिल साब ने बहुत अच्छे डं से कहा कि क्या करेंगे बेचरे आका ने कहा अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं अगर इस एरिया की पुलीस अपनी ड्यूटी निभाने के लिए मुझे नोटिस भेज रही है तो धिरेंद्र कुरुष्ण महाराज के खिलाब इफायर न दर्ज होना ये भी आका की इच्छा है दूसरा क्या मतलब निकलेगा इससे तो देवेंद्र जी से मैं सवाल खड़ा कर रहा हूँ कि क्या प्रतिमा आपकी खड़ी होगी आपक रुपया इन वीडियोस को देखिए अगर आपके द्मन में कोई संद है तो मुझे बुला लीजिए मैं कभी भी आऊंगा और आपके सामने पूरी की पूरी चीजे रखूंगा ये आदमें लोगों को ठकता है जाहीर तरीके से ठकता है ओपडली ठकता है लोगों के अंदव विश्वासों का फाइदा उठाता है हर बीमारी के पीछे जदू टोना है तोटका है में जगडे लगाता है स्त्रीयों का जाहीर तरीके से अपमान करता है इलू-लू करती है इलू-लू करता है वगेरे वगेरे कौन-कौन से होटल में ले जाता है बीमारीयों का कारण बाहर का करनी और जादू टोना टोटका है ये कहता है ये सभी कानूनन अप्राद है अंदविश्वास को बढ़ावा देने वाली चीजे है तो ये सब चीजों के साथ में आप खड़े हो आप इसका समर्थन करने वाले हो ये सवाल मैं खड़े कर रहा हूँ अगर आप इस सभी अंदविश्वास का समर्थन करने वाले हो लोगों को ठगने के लिए जो बाबा काम करते हैं उनके साथ में खड़े होना चाहते हो तो जाहीर तरीके से वैसे डिकलियर करे ताकि हमें सब को पता चलेगा कि आप इन लोगों के साथ में खड़े रहने वाले एक तरफ आप इस कानून के साथ में खड़े होते हो इस कानून को पारित करवाते हो आप खुद अभी अधिकारी हो ग्रूह डिपार्मेंट के प्रमुख हो और आपके अधिकारी इस पर कोई अमल नहीं ला रहे हैं कोई कारवाई नहीं कर रहे हैं कानून में ये चीजे mandatory है, पुलीस के हाथ में नहीं है, करना है, नहीं करना है, mandatory है, इसके बावजूद वो कोई कदम नहीं उठा रहे हैं, तो इसका मतलब लोग ये मानेंगे कि आपके कहने के अलावा ये संभव नहीं है, और आप हिंदू लोगों को, क्योंकि बाबा के भक प्रतिमा आपको बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी, और मुझे तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी, क्योंकि मैंने गंगादर फड़नविज जी को बहुत अलग धंग से देखा है, उनके साथ मैं इमर्जनसी के बाद मैं काम किया है, मैं उनको कभी भी एक बहुत ही अच्छा व्यक्ति मानता, उनके आप उत्र हो, तो थोड़ा इस बारे में आप सोचिए कि आपकी प्रतिमा आपको क्या करवा लेनी है, यही वाक्य मैंने कानून का समर्थन प्राप्त करते समय उनको सुनाया था, मैंने उनसे कहा था कि जब आपने बुद्ध टीवी पर इ लोग पचा नहीं पा रहे और तब उन्होंने हस दिया था और इस कानून का समर्थन बाद में दिया था, वही बात आज मैं दोरा रहा हूं, केवल आपको अगाह कर रहा हूं, आप पर कोई आरोप करनी की मेरी इच्छा नहीं है, और जब मुझे आरोप करने होते तो खुल दियाम करता हूं, चोक-चोक में करता हूं, हर सभा में करता हूं, डरता नहीं हूं, आप सभी को बहुत अच्छे दंग से मालू हैं, तो अभी तक मुझे कोई आरोप करनी की इच्छा नहीं है, मैं केवल आपके अच्छाई को, आपके अच्छे मन को, आपकी अच्छी भा भावनाओं का अवाहन कर रहा हूं उस भावनाओं का अवाहन कर रहा हूं लोगों को ठगी से बजाईए बचाईए यह हमारा करतब्य है आपका भी है और हमारा भी है नाकपुर से मैंने इस काम की शुरुवात की जब मैंने इस काम की शुरुवात थी मेरे बारे में काफी कं आड当然 इसके पास जाती थी बाड़ासाब दैवरजी के पास काफी गowski मुझे खुद तरुन भारत के संपदक दीबा घुम्रे जी उन्होंने यह किस्सा सुनाया क्या बाडासाभ दैवरज जी ने बुला लिया दीबा घुम्रे जो तरुन भारत के संप़ादक थे उनको उनको कहा कि तुम्मारे हाथ के नीचे काम करने व contamination यह क्या कर रहा है हिंदु धर्म के खिलाब काम कर रहा है तब हुम्रे जी ने बाड़ा साब देवरज जी को बताया कि मैं उसके शिबीरों में जाता हूँ वो मुझे बुलाता है उसके कारेक्रमों में जाता हूँ वो कभी भी धर्म की किसी बात पर टिका नहीं करता है ना ही भगवान के खिलाब बात करता है वो हमेशा भगवान और धर्म के नाम पर जो ठगी होती है उसका शोशन होता है उसके खिलाब काम करता है बाड़ा साब देवरज जी ने प्रतिक्रिया व्यक्त की प्रतिक्रिया बहुत महत्वकी है उन्होंने कहा कि हमारे घर में हमें कहा साप चाहिए हम अपने घर का साप नहीं मार सकते अगर मेमान के लाठी से वो साप मरता है तो बहुत अच्छी बात है इसलिए साब आप देखेंगे कि मैं इतने सालों से काम कर रहा हूँ इतने बाबाओ का हमने भांडा फोड किया है एक्स्पोज किया है उनको भगाया है लेकिन कभी भी और्गनाइस तरीके से आरेसेस ने हमारा विरोध नहीं किया क्योंकि उनके मन में ये विचार है कि अंदविश्वास हमारे भी जीवन में हमारे भी लोगों में हमें नहीं चाहिए अगर मेहमान वो मुझे अपना नहीं मानते है मेहमان मानते है मेमान के काठी से अगर साप मरता है तो अच्छी बात है ये भी मैं जाहीर तरीके से आपके सामने सुना रहा हूँ अब मित्रो ये सब बाते मैंने आपके सामने सुनाने के बाद में हम अवहन की तरफ आएंगे इस बाबा को तो हमने जो अवहन दिया वो हमने कालपनिक अवहन नहीं दिया बाबा ने अपने विडियो में जो दावे किये हैं कि मैं लोगों का नाम पैचान सकता हूं लोगों के पिता जी का नाम पैचान सकता हूं उनकी उमर पैचान सकता हूं इतना ही नहीं तो उनके मोबाइल नंबर iluilu का mobile number उन्होंने जान लिया था iluilu का तो mobile number भी जान सकते हैं यह उनके दावे और यह दिवे शक्ती से जानते हैं क्योंकि वो तो heading में ने आपको दो बार सुना दिया है देखिए दिवे शक्ति हैं चमतकार वगठे वगठे जो भी है साथ में उनका दावा है कि वो अपने भक्त के घर के कौन से रूम में कौन से अलमारी में क्या चीज रखी है ये पैचानते ये दोनों दिवेद रुष्टी है ये दोनों अंतर ग्यान है इंग्लिश में पहले इससे को कहते है टेलीपथी या फिर इंट्यूशन और दूसरों के घर में जाकर कुछ भी देखना इसको कहते है क्लेरोवाइंस आज तक दुनिया में ये चीज़े सिद्ध नहीं हो पाई है सभी धर्मों ने ये माना है कि ये चीज़े होती है संभव होता है क्रिश्चानिटी भी मिमानती है लेकिन आज तक पुरे दुनिया में ये कभी सिद्ध नहीं हो पाया है और इसलिए इसलिए अखिलबारती अंदश्रद्धा निर्बुलन समीदी का गए चालिस सालों से आवहान है कि हमारे सामने इसी कोई सिद्ध है आप सिद्ध करें आपको सीदे सीदे हम अभी 30 लाख रुपे का प्राइज है वो प्राइज देंगे इसलिए हमने आवहान डिजाइन किया जो प्रेस कॉंफरंस में नौ जनवरी को दिया गया आवहान क्या था आपने जो कहा वही आपको सिद्ध करना है अएन वक्त पर हम आपको दस लोग देंगे ये दस लोग देने के बाद में आपको हमें कहना है उनके नाम क्या है उनके पिता जी के नाम क्या है उनकी उमर क्या है और उनके मोबाइल नमबर क्या है जहाँ पर ये प्रोग्राम कंडक्ड किया जाएगा पत्रकार भवन में ये प्रोग्राम कंडख किया जाएगा उसके पास के रूम में हम 10 चीजे रखेंगे बाकयदा उसका वीडियो रेकरडिंग होगा और वहाँ पर आपको केवल इतना करना है पंच मंदल के आगे पाच लोगों का पंच मंदल होगा जो तढस्त होगा ना हमारा होगा ना उनका होगा नाकुर के बहुत सम्रांत और इजद्दर व्यक्तियों का ये पाच लोगों का एक पंचमंडल होगा उनके पास में पहले से ये दस लोगों की जानकरी जो महराज को बतानी है वो अलड़ी लिख कर उसको सील बंद करकर दी जाएगी ताकि उन लोगों को भी पता न चले कि इसमें क्या लिखा है किसकी क्या जानकरी है और उसके बाद में ये जानकरी अगर जूट ऐसा किसी को लगा तो वो जाचने का तरीका भी उपलब्द रहेगा क्योंकि किसी का नाम, किसी का पिताजी का नाम और किसी की उमर और किसी का फोन नंबर आज के जमाने में छुपाना और जूटा बोलना संभव नहीं है क्योंकि इसके सभी प्रूप सहरीक के पास में होते हैं और दस चीजे जो रखी है वो भी आपको पैचान नहीं है उसका भाकाइदा रेकॉर्डिंग होगा कुण सी दस चीजे है अगर आप 90 प्रतिशत दो बार करेकली कहित बाते हो क्योंकि पहली बार गलती हो सकती है कुछ बदमाशी हो सकती है ऐसी बदमाशिया मैंने कई बार प बार आज दिनों के अंदर अगर हम फेलोते और महराज 90 परसेंट के ऊपर करेक्ट कहते तो भी उनका उसर दिया जाएगा हाला कि इनके पास में दिव्य शक्तिया है उनका दोस्त है गदा वो उनसे इलू-लू करता है कान में कहता है क्या क्या है क्या क्या नहीं है तो इसलि अखिलवारती अंदश्रद्दा निर्बुलन समिती का प्राइज मिलेगा अगर ये प्राइज आपको चाहिए तो तीन लाख रुपे पहले पंचमंडल के पास में डिपॉजिट रखने पढ़ेंगे अगर आप हार गए दोनों बार तो ये तीन लाख रुपे आपके जबत ह और अखिलवारती अंदश्रद्दा निर्बुलन समिती के बैंक अकॉंड में जाएगे अगर आप जीत गए तो आपके तीन लाख आपको वापिस बेलेगे और तीस लाख रुपे अंदश्रद्दा निर्बुलन समिती के आपको दिये जाएगे जो ICC बैंक मुंबई में रखे हुए हैं उनको हम हाथ नहीं लगाते हैं उनसे जो ब्या जाता है उसी पर हम काम करते हैं यहाने इस अवरब पूछाना कहा है पैसे एक जमाना था हमारे पास नहीं थे फैसे लेकिन हमने अभी इकठा किये लोगों से अप आप से मां मांगकर जमा करकर इकट्टा किये हमने कोई सब पैसे अपने जिब में से नहीं डाले तो कहने का मतलब ऐसा है आप आप अवहन्स विकार है हम जानते हैं बाबा करोणों में खिलते हैं वो बले गए 30,000,000 बत्ती है इसलिए पैसे के लिए मत्स विकारी है आप में दिव्वेशक्ति है यह स उन्होती पार कीजिये 90 परसेंट कर एक बताईए और सारे दुनिया के सामने साबित कीजिये कि आप में दिव्य शक्ति है पूरे दुनिया में नाम होगा सारे दुनिया में नाम होगा भारत का कि एक 26 साल के लड़के ने इतनी अध्यत्मिक प्रगती की है कि उसके पास मैं इ सी दिव्वे शक्ति है कि कोई भी चीज वो पैचान सकता है बीन लादेन को ढूंडने के लिए अमरीका ने पचास हजार करोड से जादा पैसा खर्च किया है उनकी संस्थाओं ने और उसको साथ-ाथ साल लगे थी हमारे महाराज को कोई भी बात अंतर ग्यान से पता चलती है अगर ये कहा का बॉम होने वाले है बॉम सोड होने वाले कहा का बॉम रखने वाले पहली बता देंगे तो महाराज जी आपको कई हजार करोड रुपे मोदी जी ने दिये तो भी हम अबजेक्शन नहीं लेंगे इतना बड़ा आप काम कर जाएंगे करिए ना अरे आपको तो ये भी पता नहीं था कि मेरा क्या होने वाले आए हुआ उनकी भाशा में कह रहा हूँ अपको दिवे शक्ति से पहले पता नहीं चला कि नाकपूर पॉल खल च lives और वहां आने के बाद में अपनी पॉल खुल सकती है और बुरी तरह से खुल सकती है ताकि छोड़ कर भागना पड़ता है आपका कहिना ऐसा है कि मेरा कारेकरम केवल 11 तरीक तक था आप जूड बोल रहे हो जाहिर तरीके से मैं कहता हूँ पोस्टर्स में 13 तरीक तक है पत्रिका में 13 तरीक तक है कही भी पहले किसी पेपर में आप 11 तरीक तक का रेकरम करने वाले हो ये चपकर नहीं आया है 12 तरिक का प्रोग्राम छपा हुआ है 13 तरिक पूजार चवर हो मवन और क्या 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 चीजे उसके साथ में थी इसलिए हो सकता है कि आप खुद न भागे हो आपको भगाया गया हो काफी लोगों के इज़त का सवाल था इसलिए भगाया गया हो ये भी हो सकता है और फिर क्या हुआ समझो हम कह रहें आप भाग गए हो नहीं भाग गए हो तो बहुत अच्छी बात है ना सिद्ध करने के लिए आईए ना नाकपुर में ही प्रोग्राम रखेंगे पत्रकार भवन में प्रोग्राम होगा पंचमंडल के सामने होगा जो देवेंद्र जी फड़नवी साब का आशिरवाद लेने के लिए आये थे वही ग्रुह मंत्री है पालक मंत्री है इसलिए आपको सुरक्षा का तो कोई प्रॉब् भी लगने नहींवे कि ना उमने कभी किसी पर हाथ उठाया ना कभी किसी का हाथ उठाया हुआ सहन किया ये हमेशा याद रखो हम बहुत शान्ती के साथ मैं इतने सालों से काम करते आए आप बोल रहें दर्बार में आओ ये दर्बार में आपका ऐसा ढखोसला चलता है तुम्हारे पिताजी का नाम क्या है शंकरला बोलो तुम्हारे पिताजी का नाम शंकरला लहे के नहीं माइक पर बोलो ने तो सब कांड उखाड दूँगा ये तुम्हारा तरीका है ये तुम्हारा तरीका किस बात का दिव्य शक्ति का अरे खुद पूछ रहे हो कम से कम ये सब आया है रिकॉर्ड हुआ है ये तो देखना चाहिए कम से कम तो ये पब्लिक के सामने मैं खुद भगत रहा हूँ अपने बाबा के बारे में जिसको हम भगवान मानते हैं उसके बारे में कोई आरोप करता है तो कितना बुरा लगता है और उसके लिए भक्त कुछ भी गुजरने के लिए तयार होते हैं ये मैं बहुत अच्छे डंग से उनकी मानसिक्ता जानता हूँ इसलिए इतने सालों में मारनकाते काम करते आया उस मानसिक्ता को पहिछानता हूँ उसका आदर करता हूँ उसका सनमान करता हूँ और उनी के लिए काम करता हूँ वहां आकर उस वातावरण में क्या आपको मैं प्रोड एंड प्रूफ कंडिशन के अंदर जात सकता हूँ रहे सवाल आपके तरीके जानने के किस धंग से आप जानकारी प्राप्त करते हो इसके मैं केवल दो-तिन उधारण आपको दूँगा प्रोफेसर शर्मा नाम के एक बहुत बड़े जोतिशी यवतमाल में आए जो भी व्यक्ति उनको भविश्य पूछने के लिए जाता था वो उसका सव प्रतिशत सही भविश्य बताते थे मैं और मेरे मित्र प्राद्यपक नमादोशी हम दोनों ने तरुन भरत एटे टाइम जोईन किया था मैं यह कॉलम चला रहा था और प्राद्यपक नमादोशी यवतमाल में जिल्ला प्रमुक थे उलों ने इसके बारे में एक बड़ा अर्टिकल छपाया महराज का बहुत फिजनेस बड़े गया मैंने जस्ट इस काम के शुरुआत की थी मैंने कहा कि यह क्या कर दिया तुमने चल बोले तेरा भविश्य बताता तेरे सामने हाथ का हाथ कांगन को आर्सा क्या हाथ कंगन को आर्षा क्या मैंने बला देख या बात मैं करूँगा तू नहीं बोलने का बोले ठीक है महाराज बोले पहले अपॉंडमेंट लो नमा दोशी ने प्रेशर लाया अभी इतना बड़ा पत्रकार तरुन भारत में इतनी प्रसिद्धी दी है इतना धंदा चल निकला है और मैं अपना ऐसा ही तब मैं पैजामा पहिंचा था पहिंता था और उपर मैं सबेच शाट रहता था और वो खादी का होने करण के भी कड़क बड़क नहीं रहता था देला ड़ला रहता था तो उनको ऐसा लगा कि मैं ऐसा ही गावन डड़ वक्ती होगा गाववाला होगा तो वो तयार होगे भविश्य बताने के लिए मैंने पहला सवाल पुछा कि मेरा बिये का इंग्र जी का पेपर अभी तक नहीं छूट रहा है कब छूटेगा महाराज ने कुछ तो भी बता दिया ये करो वो करो हो जाएगा दूसरा सवाल पुछा मेरी शादी नहीं हो रही है कब होगे और उसके बीच का सवाल पुछा था मुझे नोकरी नहीं मिल रही कब मिलेगी अब ये तीन सवाल मैंने उनसे पूछे पहले सवाल का जबाब उन्होंने दिया कि कभी तुभी तुभी तुम्हारा पेपर छुड़ेगा लेकिन बहुत मेहनत लेनी पड़ेगी और छुड़ेगा इसकी गैरेंटी नहीं है फिर भी कोशिश करो दूसरे सवाल का जबाब दिया कि तुमको नोकरी मिलने की पॉसिबिलिटी नहीं है दियात में जो काम मिलेगा वो करो और तिसरा उन्होंने कहा मेरी शादी कब होगी तो वो बोले शादी की गुंजाईश तो अभी नहीं है लेकिन पाच-दस साल तो शादी होने की गुंजाईश नहीं है अभी जो कमाई नहीं करता है पढ़ा लिखा भी नहीं है तो उसका क्या होगा अब प्रोफेसर नमादोशी जो एमे को पढ़ाते थे वो चिड़ गए क्योंकि उनको मालुम था कि ग्रेजुवेशन को मैंने इंगलीश पढ़ाया है अब जो लड़का भी ये पास नहीं हुआ वो ग्रेजुवेशन को इंगलीश पढ़ा चुका है नोकरी में मैं तब किरलोसकर प्रेस की नोकरी में था रास अवाल शादी का अथ शादी उसकी और मेरी नमादोशी की और मेरी साथ में हो चुकी थे मुझे बच्चा भी था फिर हमने उसको पकड़ा उसके लड़कों को पकड़ा वो लड़कों को पैसे देता था और जब भी कोई अपॉइंटमेंट लेता था तो उसका एड्रेस लिखवाता था उसका नाम लिखवाता था और ये लड़के आसपास के घर में जाते थे और पूछते थे ये जो है न देशपंडे साहब हाँ जी देशपंडे साहब रहते हैं नहीं हमारी एक बेटी है उसके लिए हम लड़का ढून रहे हैं तो हमने सुनाए देशपंडे साहब के हाँ लड़का है अच्छा एक पड़ा लिखा अरे क्या बात कर रहे हैं उनके लड़के की उमर तो होते हैं कि उनके घर के लोगों को जितनी जानकरी नहीं होती उतनी जानकरी देने के लिए उतावले होते हैं तो यह सब जानकरी उनको प्राप्त हो जाती थी और वो कहते थे उन लोगों को हमने पकड़ा लड़कों ने माफी मांगी उन पर पोलिस के इस दायर नहीं कियो कि देहात के लड़के थे लेकिन महाराज को भगा दिया दूसरा उधारण आपको मैं देता हूँ एक बहुत बड़ा उधारण है वो है नैनोत के बाबा का इंदोर में गया था रहुल जी बारबुते नई दुनिया के संपादक उन्होंने इंदोर के परिसर में एक प्रोग्रा जातेवक्ष मेरे ध्यान में आया कि यह सब जो रिक्षा वाले लोग है यह मुझे जानकरी पूछ रहे है तो मैंने उनको जूटी जानकरी देपर में जो छपकि आई थी उसके अलावा जूटी जानकरी ग्रेदिक दी किमनाकपूर विद्य़ण डियविटका इंग्लिश क लाइन में लगा शायद साथवा सत्तरवा नंबर होगा मुझे अब आपरे तीन चार घंटे लाइन में लगना पढ़ने वाला है थोड़ी देर में बाबा लाउड स्पीकर पर चिला आए वो नाकपूर से head of the department of English जो आए है वो सामने आए और जो जानकरी मैंने रिक्षे वाले को दी थी वो सभी जानकरी उन्होंने वहाँ दो रहाई मेरे सामने चमतकार करकर शंकर भगवान के मुर्ती निकाली मुझे दी और मुझे बाजू में खड़े रहने का मैंने उनसे पुशा में खड़ा रहा और उनके आगे के कार्यकलाब देखता रहा बाद में उनको कैसे एक्स्पोज किया क्या किया यह सब बाते आप मेरे यूट्यूब चानल पर भी देख सकते हो विस्तार से आप वहाँ सून सकते हो वमले मित्रो ऐसे कई बाबाहे लहरी बाबा वर्धा में आया था वो सब जानकरी बताता था उसकी ख्याती थे हमने गुंगा लड़का तयार किया भासकरी था पेवना का वहां गये, उन्होंने सब हमारी जुटी जानकरी जो उनके भक्तों को दी थी, उनके साथियों को दी थी, वो दोराई, वो सब में रेकॉर्ड कर रहा था, पुलिस अधिकारी वहां के लोहारे नाम के DSP थे, यह कह रहे थे, वो कह रहे थे, महाराज लहरी महाराज के, अभी यहां के DSP मेरे चरणों पर माथा टिक कर गये हैं बगरे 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 और फिर हमारे भासकर इथाबे का पेशन शूड गया और जब यह का रहा आए गुंगे, बॉल, आए गुंगे, आकर, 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 वो पाउन घंडा अपना नाटक करता रहा, उसका पेशन शूड ग किया, तो हमारा सब भांडा फुड गया, मैं सीधा टेप रेकोरडर लेकर लोहर साब के पास गया, जो ASP थे, उन्होंने मुझे बिठाया, खाना, चाय नाश्ता पिलाया, खाना खिलाया, तब तक यह बाबा को बिठा के वरधा डिस्टिक के बाहर छोड कर आ गए, उस जम जनकारी प्राप्त करने का उनका तरिया, दरिया क्या होता यह पता है, इसलिए हमने बाबा के दर्बार में जाकर यह चीजे एक्स्पोज नहीं कर सकते, क्योंकि उनको सपोर्ट करने वाली पूरी सिस्टिम वहां होती है, जो उन तक जनकारी पहुँचाते, कोई दिव्य दुआरश्टी वगजरे नहीं होती है तो वो नापूरायेये नापूर में सब लोगों के सामने यह सिद्द करें पत्रगारों के सामने सिद्द करें अगर दो बार नभश प्रतिषत व Character करेक्प बताते हैं पैसों के लिए मत आयें केवल दिव्वे शक्ति सिद्ध करने के लिए आए तो हम अगर वो 90% करेक्टली बताते है तो मैं उनके सामने उनके चरणों पर माथा टेकूंगा माफी मागूंगा और जो मेरे संगटतने आज तक हजारो बाबाओं को मांतरИकों को देवी देव शरीर में आने वाले लोगों को और जोतिशियों को एक्सपोस किया है वो संगटन बन कर दूंगा ये जाहीर तरीके से लिखित फॉर्म में मैंने प्रेस कॉन्फरेंस में नव तरिक को बात कही है तो बाबा कुरुपया भागे न अच्छा बाबा की भाषा के बारे में मैं क्या बुलू बाबा कहते हैं कि वे सनातन हिंदू है, मैं एक सनातन हिंदू को बहुत अच्छे डंग से जानता हूं, जो मरने तक अपने आपको मैं सनातनी हिंदू हो ऐसा कहता था, जिसका नाम है मोंदास करमचंद गांधी, जिसको हम गांधी कहते हैं, कभी जूट नहीं बोलता था, नम साथ में लेकर हाथ में लट लेकर टक कर देता था रहा सवाल हिंदु धर्म के बारे में इने कितनी जान करी है पता नहीं बुले विए नास्तिक है नास्तिक का मतलब भी महराज आपको मालूम है क्योंकि हमारे सनातन हिंदु धर्म में अलग-अलग विचारों की जो परंपरा जो आस्तिक परंपरा मानी जाती है क्योंकि वो वेदों को मानते हैं लेकिन इश्वर को नहीं मानते हैं ये भी बात आपको पता है कि नहीं मालूम है भारत में आस्तिक और नास्तिक शब्द का उपयोग होता था जो वेदों को मानते हैं वो आस्तिक है जो वेदों को नहीं मा वेदों को भी नहीं मानते लोकायत परंपरा है जो वेदों को भी नहीं मानते भगवान को भी नहीं मानते वो भी नास्तिक परंपरा है लेकिन भगवान नमानने वाले सांख्य परंपरा अस्तिक परंपरा माने जाती है यह भेद भी आपको मालूम है इतना अब्यास है आपक पता नहीं मुझे हे के नहीं लेकिन उन्होंने जिस भाशा का उपयोग किया है उस भाशा के उपयोग के आधार पर मुझे लगता है बड़ा doubt है अब मैं तो ऐसी अबद्र भाशा का उपयोग नहीं कर सकता उन्होंने कहा तुम्हारा बाप मर गया था क्या साथ दिन तक यह चल आ भई मै spouse एक रहा देख रहा था तुम्हेरा दर्बार पुरा हो क्योंकि मेरे कौन की वह आवशक्ता थे है यह दिव्या दरबार का कंटिनिवेशन नाखपुर में हो यह मेरे कानून की आवशक्ता थी इसलिए मैं रहा देख रहा था कि आपका दर्बार पूरा हो जाए और उसके बाद में पुलिस को एक्शन करने के लिए मजबूर होना पड़ेगा अब वात अलग बात है कि पुलिस आकाओं के सामने कुछ कर नहीं पा रही है या फिर खुद ही कुछ कर रही ह है ज्यादा उड़ रही है यह मुझे पता नहीं है यह दिरे से पता चलेगा नाकपूर वाले लोगों को कि किसके पीछे कौन है तो बाबा ने कहा तुम्हारा बाप मर गया था क्या फैक्ट है मेरे जीवन में जब मैं अपने काम में जुड़ा था गाओ गाओ व्यक्यान दे रहा था तब मेरे पिता जी के मृत्य होई लेकिन उनके मृत्य होने के बाद उनको देखने के लिए मैं काम छोड़कर नहीं गया मेरा काम पूरा करने के बाद मैं जब मेरा काम में मुझे छुट्टी मिली तभी मैं गया तो ठीक है आपकी जिवाशा है उसके तरी आप उसका उल्लेक किजिए, बोलिए, महाराज कहते मैं अंदव विश्वास दूर करने का काम करता हूँ, अरे वा, कितना अच्छा काम करते हो, हर व्यक्ति को कहते हो, तुमको जादू टोना हुआ टोटका हुआ भूत लगा, यह आपका अंदर विश्वास दूर करना है महाराज कहते हैं मैं चमतकार का दावा नहीं करता हूँ वो तो सब आपके सामने रखा है महाराज जे राम कथा राम का नाम एक बात के लिए माना जाता है प्राण जाये पर वचनन जाये और आप तो बात बात पर जुड़ बोलते हो कैसे सनातनी हिंदु हो सही में हो कि केवल सनातन हिंदु धर्म का नाम लेकर लोगों को ठगने का व्यवसाय कर रहे हो अगर यह आपकी ठगी नहीं है तो नाकपुर में आईए दिव्य शक्ती सिद्ध कीजिए हमेशा के लिए हमारा मूँ बन कीजिए और भारत का नाम पुरे दुनिया में रोशन कीजिए इतना ही आवाहन यहां पर मैं करूंगा और मित्रो मैं इतना ही कहूंगा कि सही संत क्या होते हैं आखरी के दस मिनिट केवल मैं लेने वाला हूं बरह बर नव बजये हमारा का रिकरम खतम हो जाएक हमारे संत संत ग्यानेशवर जो महराश में यह वारकरी संप्रदय के σंतों की जो परंपरा है संत ग्यानेश्वर, संत नामदेव, संत तुकाराम, संत एकनाथ, संत गाड़गे महाराश, संत तुकडो जी महाराश उन्ही का नाम लेकर गए 40 सालों से मैं काम कर रहा हूँ उन्ही के तरीके से काम कर रहा हूँ संद ग्यानेश्वर जी ने कहा जाता है कि दिवार चलाई चांग्देव महाराज आए बोले बैठेते दिवार पर चल गबाई भिंती और भिंत चलने लग गई दिवार चलने लग गई रेडे के मुख से वेद बुलवाए ये चमतकार हुए संद ग्यानेश्वर जी का जीतना भी लिटरेचर उपलब्द है उसमें कहीं भी इन चमतकारों का वरणन नहीं है उनकी ग्यानेश्वरी है सांग्देव पासष्टी है और भी दो किताबे हैं और इसमें कहीं भी इन चमतकारों का वरणन नहीं है न्यानेश्वर जी ने अपने जीवन में ऐसे चमतकार किये होते तो इस धंकी ओवी उने उने लिखी होती उल्टा उनकी योगी क्या है योवी क्या है अभंग ओवी ये अलग-अलग शब्द है जो लिखावट के आधार पर तय होते हैं उनका एक अभंग है जिसको हम ओवी कहते हैं योग-याग-विधी येने नवे सिद्धी वायाची उपाधी दंब दर्मा योग-याग मंझे योग करून किवा याग करून मंझे त्या सुबच्चा प्रक्रिया करून किवा उसके साथ की विधिया करकर किसी को सिद्धी तो होती है उसमें चमतकार करने का सामर्थ आता है उसको बुद्बविष्य वरतमान जानने का सामर्थ आता है और जिसको सिद्धी प्राप्त होती है उसको बिमारी ठीक करने का सामर्थ प्राप्त होता है ये सांसकार आप पर और मुझ पर बच्पन से होते हैं तो उसके ब अप्त नहीं होता वायाची उपाधी दंब धर्म याने ये सब पद्विया जोटी है योगई वगेरे वगेरे सब पद्वी जूटी है ये जूटा धर्म है ऐसे कहने वाले संदग्यानेश्वर महराज कहते है मैं तुमको मंत्र दे रहा हूँ वो मंत्रो का पठन किजिए संदग्यानेश्वर 700 साल पहले कहते हैं मंत्रची वैरी मरे तरका बांधावी कट्यारे मंत्र से अगर दुश्वन मारा जाता तो शूर पुरुष को अपने कमर में कट्यार लटकाने की क्या आवशकता है तलवार रखने की क्या आवशकता है यानि मंत्र से कुछ नहीं होता ऐसा कहने वाले संदग्यानेश्वर तुकारा महराज के ऐसे अभंग तो बहुत है लेकिन आज के समय की मर्यादा लक्षा ये दिधान में लेकर मैं केवल एक ही कहूंगा तुकारा महराज के ते नवसे कन्या पुत्र होती तरका करने लागे पती अरे भाई नवस बोलकर मन्नत मांगकर अगर बच्चे होने तुकडो जी महराज नाकपुर विद्यापेडी ये दोनों बहुत रैशनल संतर है इन्होंने बड़े पैमाने पर अंदविश्वास दूर किये हैं लेकिन मुझे हलाकि तुकडो जी महराज से मैं खुद दो बार मिला हूँ मेरे पिता जी के बहुत अच्छे वो मित्र थे गाड़गे महराज के प्रती मेरा ज्यादा बड़ा आकरशन है क्योंकि ये आदमी एक भी साल पढ़ा नहीं था पूरी तरह से अनपढ़ था और इसके बावजोत कितना रैशनल था तुकडो जी महराज की ग्राम गिता बहुत ही क्रांतिका रख है हर व्यक्ति ने वो पढ ग्राम शुरू किया तब मुझे सही महाने में वो समझ में आई गराम गिता जो गीताई की यानि घीता भगवत गीता की टिका है इसा माना जाता है नहीं उसके आधार पर लिखिये समाना जाता है गाडगे महराज क्या कहते थे हमारे धीरेंद्र महराज का एक विडियो बहुत ही प्रसारित हुआ हम एक शुद्र आधमे अचुत आधमे उनके पास आता है उनको टच करने के लिए तो महराज उसको दूर धखिलते हैं महराज को मचुओ महराज को मचुओ हं ब्रामίν ऑ किरितन में पूछते थे क्या रे तु कौन हुए वो सामने बोलता था मैं महार हूँ तु कौन वहरे मैं धोबी हूँ तु कौन वहरे मैं कुणबी हूँ तु कौन वहरे मैं बामन हूँ फिर महराज बोलते थे अरे इसको भी दो हाथ इसको भी दो हाथ इसको भी दो पैर इसको भी दो पैर मुझे लगा कि महार को दो पैर होगे तो बामन को चार पैर होगे मुझे लगा कि कुणबी को दो पैर होगे तो दो भी को तीन पैर होगे लेकिन सारे इंसानों को दोई पैर, दोई हाथ दोई आखे, एकी नाख अरे भगवान ने ये जातिया नहीं निर्मान की भगवान ने अगर ये जातिया निर्मान की होती तो हरेक को अलग-अलग पैर अलग हाथ देता ब्राम्मन की पैचान अलग से बनाता खुद को ब्राम्मन हूँ मैं कहने की आवशक्ता नहीं पड़ती ये जातिया इंसान ने निर्मान की है इसलिए आज के बाद अगर तुम्हें पुछा जाएगा कि तुम कौन हो तो क्या कहोगे मैं मानुस हूँ मैं इंसान हूँ मैं मानुस हूँ ऐसा कहना मित्रो कितने सुन्दर तरीके से गाड़गे महाराज समझाते है धिरेंद्र महाराज जैसे ब्राह्मन होने का दावा करने वाले विक्ति को गाड़गे महाराज एक बार बहुत ही रैशनल तरीके से उन्होंने सब बाते लोगों के सामने रखी है उनका एक छोटा सा उधारण देकर में यहां रुकने वाला कि यह जो scientific temper हम फैलाना चाहते हैं आप तक पहुचाना चाहते हैं सारे दुनिया के सामने पहुचाना चाहते हैं यह हमारे constitution ने हमें duty sop है महाराष्ट सरकार ने जो जादू टोना विरोधे कानून की committee स्थापित की है उसका भी उद्देश scientific temper लोगों तक पहुचाना है यह काम जार गाडगे महाराच कितना effectively करते थे इसका छोटा सा उधारन लेकर मैं यहां रुकने वाला हूँ बहुत interesting उधारन है गाडगे महाराच एक बार नदी के किनारे जहां ब्रामन पुजा कर रहे थे महाँ जाकर पहुचे ब्रामनों ने महाँ पर एक पिंड रखा था जब किसी के घर की व्यक्ति मर जाती है तो उसके आत्मा की शांदी के लिए वो पिंड यानि चावल उसमें रखे थे गाडगे महाराच का उतार इखा दे भीकरी जैसा था हाथ में कटोरा रहता था लट रहता था कपड़े भी जगा जगा से अलग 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 रंग के कपड़े रहते थे एक ही कपड़े में अलग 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 रंग रहते थे क्योंकि वो जोड जोड के कपड़े सीकर पहनते थे तो ब्रामन जी को लगा बड़ जी को लगा खिया आद में शायद भिकारी है गाड़ गे महराज उनके पास कए बड़ जी बओ बड़ जी बओ लई भूक लगी जी खऊओ क्या ये भात बड़ जी बओ चिड़ गए ये वेड़े आहा बात नहीं है फिर ये क्या है जी ये पिंड है कि पिन्ड रखा है गाड़ के महराज बोलने लगे बड़्जी वह पीढ़ इथ पितर यह स्वर्गत याने पिन्ड यहां पर इनके पिता जी स्वर्ग में उनको क्या उप्योग जी मैं भूका हूं मैं खाव क्या त्यावर हो कहते है इसलिए तो मैं मंत्र बोल रहा हूं मंत्र बोलने के कारण यहां रखावुआ पिंड़ जो है वो स्वर्ग में इनके पिताजी के पास जाकर पहुँचता है गाड़ के महाराज तिसरा सवाल पुछते हैं यह स्वर्ग कितना दूर है भट जी बॉआ उनको समझाते हैं कि बहुत दूर है क्या मुंबई तक दूर ही क्या नहीं बहुत दूर है बहुत दूर है करोडो मेल दूर है गाड़ के महाराज मनहीमन बुदबद आते हैं बापरे भट जी बुआ ने मंत्र बोला तो इनका पिंड इनका चावल करोडो मेल दूर जाता है ऐसे कैसे जाता है और उनके मन में क्या आया मालूम नहीं वो नदी में गए, नदी के पात्र में से पानी उच्छालने लग गए, सब लोगों के उपर वो पानी उड़ने लग गया, लोग चिलाने लग गए, ए वेड़या पानी नो को उड़ो रहे, और फिर बगाड़े महराज बुन ले, से कितना दूर है रहे, वो बोलने लग गए, चार सो मिल दूर होगा, अरे वेड़या हाथ से पानी फेक रहा है, दस फिट जाएगा, पंदरा फिट जाएगा, बिस फिट जाएगा, चार सो मिल कैसे दूर जाएगा रहे, तब गाड़ के महराज कहते है कि नाई बौा, मित्रो एक अनपढ़ आदमे ने हमें बुद्धी प्रामान्यवाद सिखाया, साइंटिफिक टेमपर सिखाया, विचार कैसे करना ये सिखाया, हम तो पढ़े लिखे है, उनकी अपेक्षा थी कि लोग पढ़ लिखेंगे तो अंदविश्वास के बाहर आएगे, इसलिए उ पुले तर से लोगों को ठकते हैं और इसके बावजूद हम उनके चरणों पर माथा टेकने के लिए तयार होते हैं, तो थोड़ा हमने गाड़ के महरास से सीखना चाहिए, इतना ही आवाहन यहाँ पर करूंगा और यहाँ पर रुकूंगा, धन्यवाद, धन्यवाद, धन् झाल